So welcome to SHUKLA STUDY POINT. आप सभी का स्वागत है आपकी अपने YouTube channel SHUKLA STUDY POINT में। आप सभी जितने भी लोग हमारे साथ जुड़ चुके हैं सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में, आपके अपने यूट्यूब चैनल में। तो shiksha shastr के बारे में आज की वीडियो के अंदर हम चर्चा करेंगे। shiksha shastr को अंग्रेजी में education के नाम से जानते हैं। तो education B A first semester new model paper होगा 2022 की परीक्षा के अकॉर्डिंग। 2020 में जो नया शिक्षा नीति आई है उसके अनुसार मैं बातें बताने का प्रयास करूंगा। नई शिक्षा नीति 2020 की अब जा करके 2022 में लागू होगी और अब जो 2022 में हमारे छात्र छात्राएं जिन्होंने फर्स्ट सेमेस्टर में मतलब एडमिशन लिया है, बी ए फर्स्ट ईयर में एडमिशन लिया है, उनकी परीक्षा सेमेस्टर परीक्षा प्रणाली के तहत होगी। मतलब सेमेस्टर का मतलब क्या होता है, छः महीने पर उनका पेपर होगा। तो बीए प्रथम वर्ष का जो पेपर होने वाला है shiksha shastr का, वो फर्स्ट सेमेस्टर का पेपर जो है कब होगा, ये जनवरी वगैरह में के आसपास, जनवरी लास्ट तक होने की संभावना जताई जा रही है। हालांकि अभी इस बात की कोई ऑफिशियल नोटिस नहीं आई है। यूनिवर्सिटीज़ के ऑफिशियल वेबसाइट पर आप लोग अपने बने रहिएगा। जैसे ही कोई नोटिफिकेशन आता है परीक्षा को लेकर के मैं भी उसको देने का प्रयास करूंगा। हालांकि मॉडल पेपर से संबंधित न्यूज़ वगैरह हमने आपको दे ही दी है और मॉडल पेपर कैसे आएगा, कैसे प्रश्न पूछे जाएंगे, कौन कौन से प्रश्न पूछे जाएंगे, ये सब आज की वीडियो के अंतर्गत हम चर्चा कर ही लेंगे। ठीक, तो विस्तार से एक वीडियो के अंतर्गत हम जानेंगे समस्त मुद्दों को। तो न्यू मॉडल पेपर है और इसमें ऐसे महत्वपूर्ण प्रश्नों को समाहित किया गया है जो कि मोस्ट और मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो और क्वेश्चंस भी बताऊंगा, साथ ही साथ उसके आंसर्स भी बताने का प्रयास करूंगा थोड़ा थोड़ा, ताकि आपको अनुमान लगे कि किस, किस प्रकार से जो है क्वेश्चंस के आंसर आपको लिखने हैं, किस प्रकार से देने हैं। तो shiksha shastr से संबंधित जो पूरे के पूरे मॉडल पेपर, मतलब पूरे के पूरे पेपर में जो बातें संकलित की गई हैं, पूरे के पूरे एक प्रकार से सिलेबस में जो बातें आपको बताई गई होंगी, इसी एक मॉडल पेपर में हमने सभी को समाहित करने का प्रयास किया है, हर एक मुद्दे को देखने का प्रयास किया है, इस मॉडल पेपर में रखने का प्रयास किया है। तो कुल मिलाकर के ऐसे समझिए कि बहुत ज़्यादा गहन अध्ययन करने के बाद में ये मॉडल पेपर बनाया जाता है और बहुत ज़्यादा मेहनत पड़ती है। तो एक बार वीडियो को लाइक और शेयर अवश्य कर दें आप सभी लोग। और आपका जो एक प्रकार से बता दूं मैक्सिमम मार्क्स जो होगा 75 प्लस 25 मतलब 100 नंबर का होगा, और जिनमें से 25 नंबर आपके विद्यालयी कार्य के हिसाब से दिए जाते हैं, बाकी 75 नंबर का आपको पेपर में मतलब 75 नंबर पे आपकी कॉपी चेक होगी। अब इसमें हम बात कर लेते हैं क्या क्या चीज़ें दी होती हैं, कैसे कैसे क्या होता है। सबसे पहले आपको जानना होगा कि सर जी पेपर का नाम क्या है। तो पेपर का नाम है शिक्षा की वैचारिक रूपरेखा, अंग्रेजी में क्या कहते हैं कंसेप्चुअल फ्रेमवर्क ऑफ education. तो कंसेप्चुअल फ्रेमवर्क ऑफ education ये पेपर का नाम है, हिंदी में कहते हैं शिक्षा की वैचारिक रूपरेखा। तो ये इतनी बातें आपको क्लियर समझ में आ गई। आठ इकाई है, इसको लेकर के आठ इकाइयों के बारे में जल्द ही आपके सामने मैं सिलेबस इसका डिस्कस कर दूंगा, जिसके अंतर्गत हम इसमें कुछ नए जो है सिलेबस में नई बातें भी संकलित की गई हैं। साथ ही साथ जो नेशनल एजुकेशन पॉलिसी आई थी 2020 की, उसको अब जो है प्रॉपर तरीके से एक सिलेबस में आपके एक चैप्टर में रखा गया है, तो उसके बारे में भी चर्चा करने का प्रयास, मतलब प्रश्न आप देखिए बड़े ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। इसके बाद ही जल्दी आपके सामने जो है अगली जो वीडियो होगी, यानी अर्थात जो कल आपकी लाइव क्लास होगी वो किसकी होगी, गृह विज्ञान अर्थात होम साइंस की क्लास होगी। तो इसके लिए आप सभी लोग तैयार हो जाइएगा। तो कल रात नौ बजे आपकी लाइव क्लास किसकी होगी, गृह विज्ञान की, होम साइंस की होगी। तो आप सभी लोग इसके इसको देखने के लिए तैयार हो जाइएगा। ओके, चलिए बात कर लेते हैं कि आखिरकार आपके जो है जो है shiksha shastr से कैसे प्रश्न बनेंगे और पॉलिटिकल साइंस का भी हो चुका है, उसको भी देख लीजिएगा, उसका सिलेबस और उसका पाठ्यक्रम मतलब पाठ्यक्रम और मॉडल पेपर दोनों अपलोड हो चुके हैं। इसमें जितने भी प्रश्न हमने रखे हैं वो बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है और बार बार मैं इसलिए बोला हूँ ताकि आप एक एक प्रश्नों को गहनता सुने। वीडियो में स्किप बिल्कुल भी वीडियो को मत करिएगा। आप लोग जुड़ चुके हैं लाइव सेशन में तो अंत तक रहिएगा जब तक क्लास चलती है। बीए प्रथम वर्ष shiksha shastr प्रथम सेमेस्टर 2022 एवं इसके आगे के सत्रह था 2023, 24, 25 जो भी परीक्षा होगी, अगर पैटर्न चेंज ना हुआ और मॉडल पे मतलब उसमें चेंजमेंट नहीं हुआ तो लगभग यही प्रश्न आपके आने वाले हैं और इसी प्रश्न मतलब इनमें से लगभग कुछ ना कुछ प्रश्न आते ही रहेंगे आपके। ठीक, प्रश्न पत्र क्या है? शिक्षा की वैचारिक रूपरेखा। अंग्रेज इसमें अंग्रेजी का क्या नाम है? अंग्रेजी में क्या कहते हैं? Conceptual framework of education. Maximum marks कितना है? Twenty five plus seventy five. Okay, new model paper 2022 most important प्रश्न और क्वेश्चन आंसर। आंसर आपको बताने का प्रयास रहेगा, क्वेश्चन आपके सामने लिखे हुए हैं। सबसे पहले आपको बता दूं, आपका पेपर जो होता है तीन खंडों में बटा हुआ होगा इस समय, और खंड आ जो होता है उससे अति लघुत्तरीय प्रश्न पूछे जाते हैं, खंड बा से मेरे प्यारे दोस्तों लघुत्तरीय प्रश्न, और खंड सा से दीर्घोत्तरीय प्रश्न आपके पूछे जाने हैं। और मान लेते हैं आपके मतलब अधिकतर विश्वविद्यालयों की मैं बात कर लूँ तो आपकी परीक्षा लिखित ही होगी, लेकिन अगर एक आध दो विश्वविद्यालय ऐसे आ जाते हैं एक्सेप्शन के तौर पर जिसमें ऑब्जेक्टिव होता, तो ये यूनिवर्सिटीज़ के ऊपर डिपेंड है कि वो ऑब्जेक्टिव करवाती हैं कि लिखित करवाती हैं। हालांकि लिखित ही करवाएंगी, जो है नेशनल एजुकेशन पॉलिसी के तहत यह नियम बताया गया है। लेकिन फिर भी मैं बता दूं आपको, अगर ऑब्जेक्टिव भी होती है तो इसकी भी वीडियो आपके सामने मैं दे दूंगा। तो ऑब्जेक्टिव जिनकी होती है वह भी लाभान्वित हो सकेंगे, तो एक ऑब्जेक्टिव वाली वीडियो में वो उसको भी देने का प्रयास कर दूंगा। ठीक, तो आप परेशान मत होइए कि सर जी आप केवल और केवल यही बताए हो, ऑब्जेक्टिव वाला मॉडल पेपर नहीं बताए हो, तो ऑब्जेक्टिव का भी बता दूंगा। एक आध विश्वविद्यालय है ऐसे, हो सकता है उनमें ऑब्जेक्टिव पूछा जाए, लेकिन नियमतः जो है लिखित ही होना चाहिए। ठीक, चलिए बात कर लेते हैं। तो आप दोनों देख लीजिएगा, कोई दिक्कत नहीं, दोनों इसी से मतलब सिलेबस तो एक ही होगा आपका। ठीक, आप देखते हैं पहला प्रश्न कैसे है। पहला प्रश्न आपके सामने, तो मैं बता दूं खंड आ से जो है अति लघुत्तरीय प्रश्न पूछे जाएंगे और 10 प्रश्न आपको दिए होंगे। 10 प्रश्नों में से 10 के दसों करने होंगे, अर्थात सभी प्रश्न यहाँ पर नोट में मिलेगा, सभी प्रश्न अनिवार्य हैं। जब आप पेपर में जाएंगे तो आपको खंड आ के ऊपर एक नोट मिलेगा कि इस खंड सभी खंडों के उत्तर निर्देशानुसार दीजिए। ठीक, तो आपको वहाँ पर निर्देश, सभी निर्देशों को पढ़ना है। अब खंड आ में भी निर्देश आपको नोट में लिखा मिलेगा कि सभी प्रश्नों के उत्तर दीजिए, प्रत्येक प्रश्न का उत्तर लगभग 50 शब्दों में है में हो, ऐसा आपसे प्रश्न पूछेगा, तो आप बड़े ही आसानी से इसको लिख सकते हो। ओके, तो कोई दिक्कत की बात उसमें नहीं होनी चाहिए। तो अब खंड आ जो है उसमें जो है प्रत्येक प्रश्न का उत्तर आपको कितने शब्दों में लिखना है, 50 शब्दों में लिखना है। एक एक प्रश्न जैसे यहाँ पर लिखा है नौपचारिक शिक्षा, अब यहाँ पर नौपचारिक शिक्षा के बारे में आपको कितने शब्दों में लिखना है, 50 शब्दों में इस उत्तर की पुष्टि करनी है। 2 अंक के एक जो है प्रश्न होगा यहाँ पर, जो कि अति लघु उत्तरीय का होगा, मतलब जो 10 क्वेश्चन यहाँ पर आपको मिलेंगे और सभी के सभी करने होंगे।
अब ऐसा इसमें ये नहीं होगा कि मान लेते हैं कि आपने आठ क्वेश्चन किया और दो नहीं किया, दो नहीं आते हैं, दो नहीं किया, तो ऐसा नहीं कि ये आठ क्वेश्चन के जो सोलह नंबर है आपके ये कट जाएंगे। आपके इस आठ क्वेश्चन के सोलह नंबर मिलेंगे, दो क्वेश्चन आपने नहीं किया तो चार नंबर ही आपके कटेंगे। मतलब जितने क्वेश्चन आप ड्रॉप करोगे उतने ही नंबर आपके कटेंगे, उससे ज़्यादा नंबर नहीं कटेंगे, ठीक है। स्वच्छता वगैरह का विशेष ध्यान आपको नहीं देना होता है, लेकिन हाँ इतना ध्यान जरूर देना होता है कि आप जो लिखें वो बातें एग्जामिनर्स के समझ में आ सकें, तो ऐसा लिखने का प्रयास करेंगे, ठीक। तो आप परेशान मत होइएगा, कोई दिक्कत की बात नहीं। आगे समझते हैं पहला प्रश्न। पहला प्रश्न आपके सामने क्या है भाई? पहला प्रश्न है नौपचारिक शिक्षा। नौपचारिक शिक्षा क्या होती है, इसको लेकर के एग्जाम से प्रश्न बनेगा और ज़रूर बनेगा, क्योंकि मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं। नौपचारिक शिक्षा क्या होती है, इसको आप सभी लोग जानने का प्रयास करें। एक तो होती है औपचारिक शिक्षा, एक होती है नौपचारिक शिक्षा। तो इसको आप देखें कि आखिरकार ये क्या होती है, नौपचारिक शिक्षा से क्या तात्पर्य होता है, नौपचारिक शिक्षा क्या होती है। एक बार अपने में लोग जो है दिमाग लगाइए कि नौपचारिक शिक्षा होती क्या है। एक होती है औपचारिक शिक्षा, एक होती है अनौपचारिक शिक्षा शिक्षा और एक क्या होती है, एक होती है नौपचारिक शिक्षा। तो शिक्षा की बात मैं बात करूं तो शिक्षा के जो औपचारिक मतलब होता है उसी को नियमित शिक्षा कहते हैं। शिक्षा का जो औपचारिक भाग होता है, यहीं पर तीनों को समझा दूंगा आपको। यहाँ पर जो सबसे पहले औपचारिक समझो, फिर जो है अनौपचारिक समझो, उसके बाद नौपचारिक शिक्षा आपके खुद ही समझ में आ जाएगी। तो जो औपचारिक शिक्षा, एक होती है औपचारिक शिक्षा, औपचारिक शिक्षा को ही क्या कहते हैं हम, औपचारिक शिक्षा को ही हम जो है एक प्रकार से नियमित शिक्षा के नाम से भी जानते हैं, जिसको हम फॉर्मल Education भी कहते हैं। तो फॉर्मल Education औपचारिक शिक्षा, इनफॉर्मल Education किसको कहते हैं, जो है अनौपचारिक शिक्षा इनफॉर्मल, और नॉन फॉर्मल किसको कहते हैं, नौपचारिक शिक्षा को। अब तीनों के बारे में थोड़ा-थोड़ा आपको बता दूं, ठीक है, ध्यान रखेंगे। और अनौपचारिक शिक्षा को अनियमित शिक्षा कहते हैं, यह बात भी ध्यान रखेंगे। जबकि बात की जाए नौपचारिक शिक्षा की, तो नौपचारिक शिक्षा के बारे में अभी हम बता देते हैं, दोनों का मिला जुला रूप हो, होता है। अब औपचारिक शिक्षा में क्या होता है, औपचारिक शिक्षा में आप लिखेंगे, अगर मान लेते हैं आपसे एग्जाम से प्रश्न पूछ लिया गया औपचारिक शिक्षा से क्या तात्पर्य है, तो आप क्या लिखेंगे कि वह शिक्षा जो योजनाबद्ध तरीके से अर्थात विचारपूर्वक जानबूझ करके विद्यालयों में, महाविद्यालयों में और विश्वविद्यालयों में निश्चित शिक्षकों के द्वारा निश्चित समय में संचालित की जाती हैं, इस प्रकार की शिक्षा को कैसी शिक्षा कहते हैं, औपचारिक शिक्षा या फिर नियमित शिक्षा या फिर इसी को हम फॉर्मल Education के नाम से जानते हैं। समझ में आ गई बातें। मतलब जो हम और आप शिक्षा स्कूलों में, महाविद्यालयों में, यूनिवर्सिटीज़ में ग्रहण करते हैं, वो शिक्षा जो होती है उसी को औपचारिक शिक्षा कहते हैं। मतलब जब आप दाखिला लगा के कि हाँ मान लेते हैं आप पढ़ने को अब ऑनलाइन जो है मान लेते हैं क्लास हो रही है, अब मेरी यह वीडियो जो मैं यूट्यूब पर ये आपकी लाइव क्लास दे रहा हूँ, ये वीडियो हो सकता है कोई कक्षा दस या बारह का बच्चा भी पढ़ सकता है, ठीक।
सॉरी, तो चलिए हम क्या बता रहे थे आपको कि नियमित शिक्षा जो होती है या औपचारिक शिक्षा जो होती है, जो आप हम और आप स्कूलों में पढ़ते हैं। अब मान लेते हैं हम यहाँ वीडियो बना रहे हैं, मतलब वीडियो अब मेरी यूट्यूब पर चल रही है। अब इसको चाहे कोई इंटर का बच्चा पढ़े, चाहे कोई हाई स्कूल का बच्चा पढ़े, तो अब इस ये ये शिक्षा कैसी है, ये एक प्रकार से अनौपचारिक रूप से मैं शिक्षा दे रहा हूँ, दूरस्थ माध्यम, डिजिटल अर्थात ई लर्निंग आप लोग इसको ग्रहण कर लें, इंटरनेट के माध्यम से लर्निंग कर रहे हैं तो उसको ई लर्निंग कहते हैं। तो आप समझने का प्रयास करें कि जो शिक्षा स्कूलों में नियमित विधिवत रूप से क्रमबद्ध तरीके से समयानुसार चलाई जाती है, मतलब कि आप जब बीए में होंगे तभी आप बीए की जो है क्लास ग्रहण कर पाएंगे। मतलब कहने का ये है, यह वीडियो तो कोई भी व्यक्ति देख सकता है, मतलब यूट्यूब पर पड़ी हुई है या कोई भी देख सकता है, मतलब चाहे इंटर का बच्चा हो, चाहे हाई स्कूल का बच्चा हो, तो या चाहे बीए का हो, चाहे एमए का हो, तो कोई भी देख सकता है इसको। लेकिन आप बीए के सिलेबस को वैसे तो पढ़ सकते हैं, लेकिन विश्वविद्यालय में अगर आप पढ़ेंगे या आप कॉलेज में पढ़ रहे हो तो आप इंटर का, अगर इंटर में है तो इंटर के सिलेबस आपको पढ़ाया जाएगा, आपको जो है बीए का सिलेबस नहीं पढ़ाया जाएगा। तो ये शिक्षा जो स्कूलों में होती है क्या कि हाँ एक साल के अंदर आप इंटर पढ़ोगे, हालांकि एक साल जो समय दिया जाता है क्या उतने में उतना समय जो है एक प्रकार से देना चाहिए? बिल्कुल भी नहीं देना चाहिए। इतना छोटा सा सिलेबस उसके लिए एक साल, आप जब आगे धीरे धीरे बढ़ते हो, हालांकि जो एक साल जो दिया जाता है, मतलब एक साल इसीलिए हटा दिया गया, अब सेमेस्टर परीक्षा इसीलिए करवा रहे हैं क्योंकि एक साल में क्या होता है, आप जब महीने के एक आध दो महीने बचते हैं तभी आप जो है पढ़ाई करना प्रारंभ करते हो, उससे पहले आप घूमते टहलते हो, ऐश करते हो, पान जर्दा खाते हो। तो इसका मतलब ये है, इसका मतलब तात्पर्य यही, शिक्षा नीति में ये सब बातों का मेंशन किया गया है, बताया गया है कि हाँ किस तरीके से क्या होनी चाहिए, क्या शिक्षा मतलब किस प्रकार से सिलेबस होना चाहिए, कितने समय में पेपर देना चाहिए। इसीलिए मिड टर्म भी एग्जाम होता है, तीन महीने पर एग्जाम्स होता है। इससे क्या हो, आपका फ्लो बना रहे पढ़ाई में, आप लगातार पढ़ते रहो, ऐसा नहीं कि आप जो है जब पेपर आए तभी एक महीने का जो है पढ़ो, बाकी दिन जो है ऐश करो, इधर उधर घूमो। तो जो है इसका मतलब यही है, जो औपचारिक शिक्षा होती है या स्कूलों में क्रमबद्ध तरीके से होती है कि इतने समय पर इतनी चीज़ें आपको पढ़ाई जाएंगी, मतलब नियमित शिक्षा की पूरी योजना होती है। इसमें उद्देश्य, पाठ्यक्रम और शिक्षण विधियाँ ये सभी क्या होती है, पूर्व से ही निश्चित होती हैं कि हाँ इतने समय के लिए चीज़ें होंगी। एक समय सारणी होती है विश्वविद्यालय की या विश्वविद्यालय महाविद्यालय की या एक प्रकार से शिक्षक या शिक्षार्थी की विद्यालय में एक टाइम टेबल होता है, उसी के अनुसार वो कार्य करता है और इसी प्रकार से उसका जीवन व्यतीत होता है, मतलब कि उसकी शिक्षा व्यवस्था पूरी होती है। लेकिन अगर बात की जाए औपचारिक शिक्षा की यहीं पर, तो सॉरी, जो औपचारिक शिक्षा तो मैंने बता दी, अनौपचारिक जो शिक्षा होती है उस मतलब अनियमित शिक्षा होती है। अनौपचारिक शिक्षा जैसा कि इसके नाम से ही आपको पता चल रहा होगा कि ऐसी शिक्षा जिसमें कोई क्या हो, औपचारिकता ना हो। औपचारिकता का मतलब क्या हो, मतलब कोई आडंबर, मतलब कि ना हो, कोई आडंबर ना हो कि आप यही शिक्षा ग्रहण करोगे, मतलब कोई नियम ना आपके हो, जैसे यूट्यूब पर वीडियो पड़ी हुई है, आप देखो बिना रोक टोक के, कोई इसमें नियम पर नहीं लग रहा है कि आपको ये नहीं पढ़ना वो नहीं पढ़ना। आप यूट्यूब हाथ में है, आप इसको भी देख सकते हो, आप एम ए का भी पढ़ सकते हो, आप यूपीएससी का लेक्चर पढ़ा उसको भी पढ़ सकते हो, आप इसी प्रकार से कोई भी कुछ भी पढ़ सकते हो। आप, आप फ्री हो, स्वतंत्र हो, आपको कोई रोक टोक नहीं कि आप इंटर में है तो इंटर एक पढ़ो, बीए का भी पढ़ सकते हो, बीएससी का भी पढ़ सकते हो, कुछ भी पढ़ सकते हो। इसमें कोई जो है टाइम टेबल, समय सारणी, ये सब कुछ भी नहीं होता। कुल मिलाकर के कहने का मतलब यह है कि जो है यह शिक्षा जो है घर में पढ़ो, चाहे घर से बाहर बाहर पढ़ लो, खेल के मैदान में पढ़ो, अपने मित्रों के साथ बातचीत करते में, उठते बैठते, खेलते कूदते, हर समय किसी न किसी रूप में यह शिक्षा हमको मिलती रहती है। इस प्रकार से हम कह सकते हैं कि व्यक्तित्व के सर्वांगीण विकास में अनौपचारिक शिक्षा का भी एक प्रकार से विशेष महत्व होता है। जहाँ की औपचारिक शिक्षा का महत्वपूर्ण स्थान होता है, वहीं अनौपचारिक शिक्षा का भी महत्वपूर्ण स्थान होता है। और अनौपचारिक शिक्षा और औपचारिक शिक्षा के मिले हुए रूप को क्या कहते हैं? नौपचारिक शिक्षा कहते हैं। आप समझ में आई होगी बातें नौपचारिक शिक्षा के बारे में। हालांकि नौपचारिक शिक्षा के बारे में मैं आपको फिर से बता दूं कि नौपचारिक शिक्षा क्या होती है। नौपचारिक शिक्षा आपको बता दूं मेरे भाई, नौपचारिक शिक्षा के बारे में जो होती है, इन इनको क्या कहते हैं? नौपचारिक शिक्षा को हम जो है नॉन फॉर्मल या फिर इनफॉर्मल Education ही बोल सकते हैं, लेकिन नॉन फॉर्मल ज़्यादा उचित रहेगा। नौपचारिक शिक्षा जो होता है औपचारिक और अनौपचारिक शिक्षा का क्या होता है? मिला जुला रूप होता है। आप लिखेंगे, आपको आगे लिखेंगे कि सुनने में तो लगता है कि यह शिक्षा कैसी है, यह अनौपचारिक शिक्षा के समकक्ष होती है, किंतु दिए रूप में यह क्या होती है? औपचारिक शिक्षा के ही इर्द गिर्द घूमता है। यह पूर्ण रूप से औपचारिकता से जो है मतलब जुड़ी हुई नहीं होती है, किंतु इसमें औपचारिकता कुछ ना कुछ मतलब औपचारिकता का समावेश पाया जाता है। इस शिक्षा में प्रतिबंध तो है, लेकिन लचीला भी यह शिक्षा व्यवस्था होती है। इस शिक्षा में आप देखेंगे जहाँ शिथिलता है, मतलब यहाँ पर शिक्षा में यह शिथिलता है कि बालक जब भी जो कुछ सीखना चाहे सीख सकता है। इसमें आयु, समय, स्थान, इन सब का कोई बंधन नहीं होता है। इस शिक्षा का उद्देश्य या अस्तित्व यही होता है कि यह क्या हो, एक प्रकार से लोगों का सर्वांगीण विकास हो। यह शिक्षा सभी आयु वर्ग के लोग आसानी से ग्रहण कर सकते हैं, चाहे वो एक प्रकार से प्रौढ़ावस्था के हों, चाहे वो शैशव या बाल्यावस्था के हों। ठीक है, तो शिक्षा कार्य में व्यस्त व्यक्ति हेतु ज़्यादा उपयोगी होते हैं। मतलब जैसे कि इसमें अगर बात की जाए तो यह शिक्षा सभी आयु के लोग ग्रहण कर सकते हैं। यह शिक्षा कार्य में व्यस्त व्यक्ति हेतु ज़्यादा उपयोगी है। ये मतलब कि आप कहीं पर कार्य कर रहे हैं, नौकरी कर रहे हैं, फिर भी आप पढ़ें। यह शिक्षा मतलब कि शिक्षा को छात्र तक पहुंचाने का एक प्रकार से प्रयास किया जाता है शिक्षा के माध्यम से। इसमें बालक चार दीवारी के बाहर भी यह पढ़ सकता है, चाहे जहाँ पर हो, मोबाइल लगाए, ईयरफोन लगाए, आप आसानी से पढ़ लिया। इसको लेकर के संचार के आधुनिक साधन जो हैं महत्वपूर्ण योगदान देना, जैसे कि आप मोबाइल लेकर के रजाई में इस समय लेटे हैं, आसानी से वीडियो को देख रहे हैं, पढ़ रहे हैं आसानी से। तो ये क्या शिक्षा है? ये नौपचारिक शिक्षा का माध्यम ही है, नौपचारिक शिक्षा भी इसको कहते हैं सकते हैं। अनौपचारिक नौपचारिक लगभग एक ही बातें होती हैं, लेकिन फिर भी चीज़ें होती हैं।
ठीक, ध्यान रखेंगे इतनी बातें। ये सारी चीज़ें आपके बातें हमने आपको बता दी। आगे भी और तमाम सारी चीज़ें आपसे अनौपचारिक शिक्षा, औपचारिक शिक्षा, ये सब तो समझ में आ गई होगी। एक होती है निरौपचारिक शिक्षा। निरौपचारिक शिक्षा जो होती है ये कैसी होती है, जैसे कि शिक्षा के निरौपचारिक साधन वे सामाजिक समूह या संगठन होते हैं जो बच्चों एवं प्रौढ़ों को निरौपचारिक शिक्षा की व्यवस्था करते हैं। इन साधनों के द्वारा जो शिक्षा प्राप्त होती है उसके उद्देश्य, पाठ्यक्रम और शिक्षण विधियाँ आदि सब पूर्व निश्चित होते हैं। शिक्षा जीवन परिवर्तन चलने वाली क्या होती है, एक प्रक्रिया होती है। इस शिक्षा व्यवस्था किसी एक संस्था के माध्यम से नहीं की जाती है। आती हुई इसमें तमाम सारे सामाजिक संगठन हो गए, संस्था हो गई, इन सभी के माध्यम से प्राप्त होती है। जैसे पत्र हो गया, टेलीविज़न हो गया, रेडियो हो गया, इन सभी से प्रदर्शनी कहीं पर लगी, कहीं पर व्याख्यान माला लगी, कहीं पर शैक्षिक पर्यटन हो रहा है, कोई संपर्क कार्यक्रम हो रहा है, चर्चा पर चर्चा हो रही है, कोई गोष्ठी हो रही है, मुद्रित एवं प्रकाशित सामग्री, किसी भी माध्यम से हम इस प्रकार की शिक्षा को ग्रहण कर सकते हैं। <coughs> सॉरी, तो ये थी आपकी क्या मतलब शिक्षा के प्रकार, शिक्षा किस प्रकार से ग्रहण की जाती है, औपचारिक नौपचारिक, ये सब शिक्षा हो गई। ठीक, अगला क्या है, प्रत्यक्ष शिक्षा। अब हम इसके बारे में समझते हैं कि आखिरकार प्रत्यक्ष शिक्षा क्या होती है। प्रत्यक्ष शिक्षा, प्रत्यक्ष शिक्षा में शिक्षक और शिक्षार्थी जो होते हैं दोनों का होना महत्व महत्वपूर्ण होता है और दोनों का अपने स्थान पर महत्वपूर्ण स्थान भी होता है। प्रत्यक्ष शिक्षा में शिक्षक अपने संपर्क में आए हुए विद्यार्थी को पूरी तरह से प्रभावित करता है। मतलब इसमें क्या होता है, दोनों उपस्थित होते हैं, दोनों साथ ही साथ पढ़ते हैं। शिक्षार्थी शिक्षक के ज्ञान, आचरण, व्यवहार एवं विद्वता से प्रत्यक्ष रूप से प्रभावित होता है। मतलब कि टीचर बच्चे को जानता है अच्छे तरीके से, बच्चा टीचर को भी जानता है, उसके गुण दोष सभी को जानता है, सारी चीज़ें उस एक दूसरे के पता है। प्रत्यक्ष सीमा में अपनी कुछ सीमाएँ भी होती हैं, क्योंकि समस्त ज्ञान एवं क्रियाओं को प्रत्यक्ष रूप से सिखाया भी नहीं जा सकता। साथ ही इस आदर्शहीन एवं आचरणहीन शिक्षकों के संपर्क में आने पर बच्चे सद्गुण अपनाने के बदले दुर्गुणों के शिकार भी हो जाते हैं, जो कि सर्वदा क्या है, एक प्रकार निंदा का पात्र बनता है, निंदनीय है। कहने का तात्पर्य है कि जो प्रत्यक्ष शिक्षा होती है इसमें गुण दोषों का जानना परम आवश्यक होता है। चूँकि अगर मान लेते हैं टीचर बेकार हुआ है, टीचर के अच्छे गुण नहीं है, दुर्गुण से रहित है, मतलब दुर्गुणों से युक्त है टीचर, तो ऐसी स्थिति में बच्चे के अंदर भी दुर्गुणता आ जाएगी। मतलब आपने देखा होगा जो है कि संगत से गुण आवत है, संगत से गुण जाए, इस प्रकार से। और आगे एक बात और लिखी है, रहीम ने लिखी है कि जो है रहीम ने तो यह भी लिखा था कि जो रहीम उत्तम प्रकृति तो का कर सकत कुसंग, चंदन विष व्यापत नहीं लिपटे राहत भुजंग। लेकिन इसी बात का बाद में खंडन किया, मतलब ये इसका अर्थ ये है कि जो रहीम उत्तम प्रकृति, मतलब जैसा अगर रहीम दास कहते हैं कि अगर उत्तम प्रकृति किसी व्यक्ति की है तो उसमें एक प्रकार से उत्तम जो रहीम उत्तम प्रकृति तो का कर सकत कुसंग, तो कुसंग उसका कुछ नहीं कर सकता। किस प्रकार से? जैसे चंदन के पेड़ में चंदन विष व्यापत नहीं लिपटे रात भुजंग, चंदन के पेड़ में हजारों या मतलब मान लेते तमाम सारे जो भुजंग यानी सांप सर्प जो होते हैं लिपटे रहते हैं, लेकिन चंदन के विष में क्या होता है, मतलब चंदन के पेड़ में विष व्याप्त नहीं होता है। तो इसी प्रकार से जो बुराइयाँ होती हैं ज़्यादा अच्छाइयों में जो है लुप्त हो जाती हैं, मतलब कि कुसंग उस उनका कुछ नहीं बिगाड़ सकता जिनकी प्रकृति उत्तम होती है। लेकिन इसी बात का बाद में उन्होंने खंडन करते हुए भी अपनी ही जो है दोहों में बताया कि जो है महिमा समुद्र की घटी जो रावण बसा पड़ोस, मतलब रावण के बस जाने से समुद्र की महिमा घट गई कि उस पर जो है भगवान श्री राम ने जो है पुल बांध दिया, समुद्र पर पुल बांध दिया, क्योंकि वहाँ का लंका राजा जो था वो रावण था, जो कि एक प्रकार से कुसंगत का शिकार हो गया समुद्र। कहने का तात्पर्य ये है। तो यहाँ पर आप समझने का प्रयास करें, प्रत्यक्ष शिक्षा में गुण दोषों को जानना परम आवश्यक होता है, अगर नहीं जाने तो इससे दिक्कत हो सकती है बाद में। ठीक, तो ये होती है आप पर की प्रत्यक्ष शिक्षा, मतलब बालक और शिक्षा, मतलब बालक और टीचर दोनों एक दूसरे को जानते हो और सभी गुण दोषों को जानते हो और अच्छे तरीके से शिक्षा ग्रहण करते हो परस्पर बैठ करके, ये हो गई। अगला क्या है, शिक्षा के साधन। अगला आपका जो है प्रश्न क्या है, शिक्षा के साधन। शिक्षा के साधन से आप क्या समझते हैं? आपसे ऐसे प्रश्न पूछे कि शिक्षा के साधन से आप क्या समझते हैं, पचास शब्दों में आपको यहाँ पर बताना है। तो आप सीधे सीधे लिखेंगे कि शिक्षा के अभिकरण या साधन से तात्पर्य उन तत्वों, उन स्थानों या सामाजिक समूहों लिख सकते हैं या संगठनों लिख सकते हैं, इनसे होता है जो कि प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से क्या करते हैं, बालक पर शैक्षिक प्रभाव डालते हैं। अंग्रेजी में बात की जाए तो शिक्षा के साधन के लिए एक शब्द प्रयोग किया जाता है जिसका नाम क्या है, एजेंसी। एजेंसी माने क्या होता है, शिक्षा के साधन। तो एजेंसी शब्द जो होता है प्रयोग में लाया जाता है। एजेंसी शब्द जो है वो लैटिन भाषा से बना है। लैटिन भाषा के किस शब्द से बना है, तो एजियर शब्द से बना है। A G E R E, agere शब्द से बना है। और एजियर शब्द से बना है तो एजियर का अर्थ क्या होता है, एजियर का अर्थ होता है करना। क्या करता है, मतलब करना, मतलब एजियर का मतलब क्या होता है, करना, अर्थात टू डू. अंग्रेजी में टू डू, एग्री मतलब एजियर का मतलब होता है टू डू. ओके, इससे स्पष्ट होता है कि एजेंसी का जो तात्पर्य मतलब होता है या एजेंसी का जो अर्थ होता है उसका मतलब होता है कार्य करने का कारण या फिर साधन। तो कार्य करने का कारण या फिर साधन से होता है एजेंसी का तात्पर्य। शिक्षा के साधन को ही स्पष्ट करते हुए एक व्यक्ति है, उनका नाम शायद मुझे याद आ रहा है, उनका नाम है भाटिया करके है, बी डी भाटिया, उनका नाम है बी डी भाटिया। और बी डी भाटिया लिखते हैं जो है शिक्षा के साधन को लेकर के कि समाज ने शिक्षण के कार्यों को संपादित करने के लिए अनेक विशिष्ट संस्थाओं का विकास किया है। इन्हीं संस्थाओं को शिक्षा का साधन कहा जाता है। क्या समाज ने शिक्षण के कार्यों को संपादित करने के लिए या चलाने के लिए, तो समाज ने शिक्षण के कार्यों को या फिर शिक्षा के कार्यों को चलाने के लिए या संपादित करने के लिए कई प्रकार के अलग-अलग साधनों का विकास किया है, अलग-अलग संसाधनों का विकास किया है। और यही जो संस्थाएं हैं, यही जो संसाधन हैं, इन्हीं संस्थाओं को, इन्हीं संसाधन को ही हम शिक्षा के साधन कह सकते हैं। जैसे बहुत सारे स्कूल खोल दिए गए समाज के द्वारा, या फिर बहुत सारे स्कूल जो है समाज के द्वारा ही खोले गए हैं। गुरुकुल पहले खोले जाते थे, अब सरकार के द्वारा, समाज का तात्पर्य राज्य के द्वारा या सरकार के द्वारा क्या खोले जा रहे हैं, स्कूल कॉलेज खोले जा रहे हैं, जो भी एक प्रकार से क्या है, शिक्षा के ही साधन है। तो शिक्षा के साधन से तात्पर्य आपको समझ में आ गया, जिसके माध्यम से ऐसे साधन जिनसे जिनसे हमको क्या मिले, हमको कुछ करने की क्षमता हो, हम हमारे पास मतलब हमारे अंदर कुछ क्या हो, कुछ ज्ञान का संचार हो, वही शिक्षा के साधन है। अर्थात अब आप मोबाइल से पढ़ रहे हो तो मोबाइल भी क्या है, एक शिक्षा का ही साधन है जिसके माध्यम से आप पढ़ रहे हो। ठीक, एक साधन तो मैं हूँ, एक साधन तो मैं हूँ, एक साधन आप स्वयं हो, और एक तीसरा साधन क्या है, मोबाइल है, जिसके माध्यम से हम पढ़ा रहे हैं और आप पढ़ रहे हैं। ठीक, तो यही सब चीज़ें होती हैं। इतनी बातें समझ में आ गई, बोलो समझ में आई कि नहीं आई? चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न क्या है, संस्कृति, अर्थात जो कल्चर होता है उसे क्या कहते हैं। कल्चर से क्या तात्पर्य है आपका, बड़ा इंपॉर्टेंट प्रश्न है कल्चर, संस्कृति से आप क्या समझते हैं बताएँ। तो संस्कृति की अगर बात की जाए तो संस्कृति मानव मन की सबसे महान अवधारणा होती है मेरे भाई। सबसे महान अवधारणा मानव मन की क्या होती है, संस्कृति ही होती है। संस्कृति हमें किस कहाँ कैसे मिलती है, तो विरासत में मिलती है। संस्कृति हमको कैसे मिलती है भाई, विरासत में मिलती है, विरासत में प्राप्त होती है। अगर बात की जाए सामान्य रूप से तो सामान्यतः किसी देश की संस्कृति जो होती है वहाँ का रहन सहन, वहाँ की जो वेशभूषा होती है, चाहे आचार विचार हो गया, चाहे कोई खान पान हुआ, या कोई भाषा हुई, साहित्य हुआ, या धर्म हुआ, विश्वास हुआ, इन सभी को ही हम संस्कृति आमतौर पर सामान्य रूप से बोलते हैं। समाज में अगर आप रहते हैं तो उस रहने के कारण से संपूर्ण स्वरूप को ही संस्कृति कहते हैं। सम संस्कृति में वे सभी बातें जो है लगभग आ जाती हैं जो एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी, दूसरी पीढ़ी से तीसरी पीढ़ी, तीसरी पीढ़ी से चौथी पीढ़ी, इसी प्रकार से पीढ़ी दर पीढ़ी क्या होती हैं, हस्तांतरित होती हैं, स्वतः प्रदान होती रहती हैं, या क्रम पीढ़ी दर पीढ़ी स्थानांतरित होती रहती है। इसी प्रकार से संस्कृति क्या होती है, संस्कृति का एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में क्या होता है, हस्तांतरण होता होता है। दूसरी पीढ़ी से तीसरी पीढ़ी में हस्तांतरण होता है, तीसरी से चौथी, चौथी से पाँचवीं, छठी सातवीं, इसी प्रकार से लगातार पीढ़ी दर पीढ़ी जो है संस्कृति का हस्तांतरण होता रहता है। हालाँकि उन पीढ़ी के मतलब हस्तांतरणों में कुछ चेंजमेंट जरूर आते हैं, परिस्थिति समय काल के हिसाब से हर एक चीज़ों में परिवर्तन आता रहता है। जैसे बात की जाए हर एक मुद्दे में, जैसे कोई संस्कृति आपकी मान लेते हैं, आपका खान पान मान लेते हैं पहले कुछ और था, आपके दादाजी जो थे वह मान लेते हैं क्या खाते थे, बाजरे की रोटी और ज्वार का एक प्रकार ज्वार बाजरे की रोटी खाते थे, ठीक है।
अब ज्वार बाजरे की रोटी खाते थे, उसके बाद में क्या हुआ, आपके पिताजी का समय आया। आपके पिताजी से पूछिएगा तो मक्के की रोटी खाए होंगे, सरसों का साग और मक्के की रोटी जो है उसके साथ में बड़ी अच्छी लगती थी। घी लगा दो मक्के की रोटी में और नमक मिर्चें मिल जाए तो अच्छा हो, मतलब उस चला देते थे। तो उसको मतलब उसको जो है एक प्रकार से बिलाई मतलब उसकी बेलन से जो है एक प्रकार से बेल करके आप रोटी नहीं तैयार कर सकते हो, आपको हाथ से बड़ी मोटी मोटी रोटी बनती थी जो है एक प्रकार से किससे, मक्के की। तो क्या होता है, जो मक्के की रोटी आपके पिताजी ने खाया होगा। अब चेंजमेंट धीरे धीरे देखिए, पहले ज्वार बाजरे की रोटी आपके दादाजी ने खाया होगा, उसके बाद में क्या, उसके बाद में क्या होगा भाई, उसके बाद में चावल पहले उतना ज़्यादा मात्रा में जो है धान का चावल जो आप खाते नहीं, धान वाला चावल, ठीक, तो ये नहीं मिलता था, पहले मक्के का चावल वगैरह ही चलता था, तो वो लोग खाते थे, ठीक। फिर धीरे धीरे क्या हुआ, आप जो है आए, अब आप क्या खा रहे हो, आप बढ़िया से जो है आप अलग अलग प्रकार की सब्जी, पनीर वगैरह की सब्जी, नई उपज है, पनीर की सब्जी खा रहे हो। पहले सब्जी वगैरह थी या नहीं थी, सागे चल रहा था, वही लोग खाते थे, सब्जी चलती थी, वैसे सब्जी खाते थे, लेकिन रोटी में मैं बता दूँ तो अब आप गेहूँ की रोटी खाते हैं फर्स्ट क्लास, पतली पतली। आप खुद ही देखिए कि आपकी दादी जी रोटी जो बनाती हैं, वो रोटी बनाने के तरीका, वो थोड़ा सा कैसी रोटी बनाती थी, थोड़ी बड़ी रोटी बनाती होंगी, कभी-कभी चूल्हे में रख के रोटी सेंकती होंगी, मतलब आप देखे होंगे चूल्हे के अंदर फेंक देते रोटी, उसे में आग पे रख के, तो वो आपने देखा होगा। अब आपकी मम्मी आई होंगी, वो थोड़ी सी उससे रोटी की साइज़ थोड़ी छोटी हुई होगी। उसके बाद में फिर आपके मान लेते हैं आपकी पत्नी आएगी तो वो रोटी और छोटी बनाएगी, अभी मैं भविष्यवाणी कर रहा हूँ, तो वो और छोटी रोटी बनाएगी। क्या होगा, तो धीरे धीरे क्या हो रहा है, ये मतलब कि पीढ़ी दर तो पीढ़ी रोटी तो बन ही रही है, चाहे वो रोटी ज्वार बाजरा की हो, चाहे मक्के की हो, और चाहे वो गेहूँ के आटे की रोटी हो, चाहे बड़ी रोटी हो, चाहे छोटी रोटी हो, लेकिन रोटी तो बन रही है ना। तो क्या हो रहा है, एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में हस्तांतरित तो हुआ रोटी का बनना, लेकिन उसमें थोड़ा थोड़ा चेंजमेंट होता ज़रूर गया, तो ये ज़रूर होता है। तो यही होती है आपकी संस्कृति। समझ में आई बातें? संस्कृति जीवन में भूलोगे नहीं भूलोगे ना कि संस्कृति क्या होती है। संस्कृति हमने आपको उदाहरण के स्वरूप में बता दी, आगे समझते हैं। <coughs> सॉरी, आपकी सारी बातें तो समझ में आ रही है ना। अगला है आपका क्या, सामाजिक परिवर्तन के विभिन्न प्रारूपों का वर्णन कीजिए। That is most important questions in this video, in this model paper. Most important प्रश्न है, एक प्रकार से लगा लीजिए ये स्टार है मेरे प्यारे दोस्तों, एग्जाम से प्रश्न पूछा जाएगा। पहला प्रश्न औपचारिक नौपचारिक, और इनमें से एक प्रश्न जरूर पूछा जाएगा, इसको रट लीजिएगा बिल्कुल। और सारे के सारे प्रश्नों को आप ध्यान दीजिए, क्योंकि सभी प्रश्नों को हमने इंपॉर्टेंट ही रखा है। तो यहाँ पर समझेंगे सामाजिक परिवर्तन के जो विभिन्न प्रारूप हैं उनका वर्णन आपसे करने को लेकर के पचास शब्द में पूछेगा। तो ये एक प्रकार से समाजशास्त्र का भी टॉपिक रहा है। समाजशास्त्र के अंतर्गत भी हमने आपको सेकंड ईयर में पढ़ाया है, लेकिन आप अभी फर्स्ट ईयर में नए नए एडमिशन ले हो तो आपको पता नहीं होगा, तो इसीलिए सामाजिक परिवर्तन के विभिन्न प्रारूप होते हैं उनको मैं समझा दूँ। मुख्य रूप से इसके तीन प्रारूप होते हैं। कितने प्रारूप होते हैं? तीन प्रारूप होते हैं सामाजिक परिवर्तन के।
और वो तीन प्रारूप कौन-कौन है? सबसे पहला प्रारूप होता है विकासात्मक परिवर्तन या विकासात्मक प्रारूप, दूसरा होता है लहरदार परिवर्तन या लहरदार प्रारूप, तीसरा होता है चक्रीय परिवर्तन। कहने का मतलब ये विकासात्मक परिवर्तन को एक प्रकार से रेखीय परिवर्तन के नाम से भी जाना जाता है। मतलब विकासात्मक परिवर्तन जो होता है एक प्रकार सीधी गति में सीधी दिशा में होता है। इस प्रकार के परिवर्तन में समाज में अचानक ना आकर के पहले से विद्यमान परिस्थिति पर आधार होता है। जैसे किसी भी नवीन उपकरण का आविष्कार स्वतः ही नहीं होता है, वरन वह पुराने तत्वों के आधार पर धीरे धीरे क्या होता है, बदलता जाता है। जैसा हमने आपको बताया <coughs> कोई आविष्कार छोड़ो, मान लेते पहले जब जो है लोगों को गर्मी लगती थी तो पेड़ के नीचे आते थे, जो है आसानी से बैठते थे। उसके बाद में कुछ जो है पत्ता वत्ता जो है हिला करके अपनी हवा लेते थे। धीरे धीरे क्या हुआ, हैंड फैन का विकास हुआ। हैंड फैन माने बेना, तो बेना आया, हाथ से लोग जो है जो है क्या करने लगे, हवा करने लगे, पंखा करने लगे, तो वो हो गया। अब उसके बाद में क्या हुआ, धीरे धीरे टेक्निक का विकास होता गया। धीरे धीरे क्या विकास हुआ कि हाँ हवा की आवश्यकता है तो पंखा बन गया, पंखा लोग चलाने लगे। ठीक, पंखा के बाद में भी <coughs> पंखे पंखे से उनकी रिक्वायरमेंट नहीं पूरी हुई तो कौन से किस चीज़ का विकास हो गया, तब भैया जब पंखे से उनकी रिक्वायरमेंट नहीं पूरी हुई तब क्या बन गया, तब जो है कूलर आ गया, कूलर से हवा ले रहे हैं। उसके बाद में कूलर भी नहीं सक्सेस मतलब हो पाए उतना ज़्यादा, तो फिर अब एसी लगना शुरू हो गई। तो धीरे धीरे देख रहे हैं ना कि यहाँ मतलब हवा से, पेड़ की हवा से लेकर के और यहाँ तक एसी तक के जो सफ़र हुआ, एक प्रकार से यह तो संस्कृति हो गई। संस्कृति में क्या हो गया, हस्तांतरण हो गया। अब इसी संस्कृति का जो प्रारूप है बदल रहा है, तो ये जो बदला हुआ प्रारूप है यह, यह कैसा प्रारूप है, यह रेखीय प्रारूप है। यह रेखीय प्रारूप है, मतलब एक एक, एक सीधी दिशा में, मतलब एक प्रकार से एक सीधी दिशा में परिवर्तन हो रहा है, एक सीधी दिशा में उच्चतम से मतलब निम्नतम से उच्चतम दिशा में परिवर्तन हो रहा है समाज में, मतलब जो है तो उसको आपने देखा होगा कि एक दिशा में परिवर्तन हो रहा है। ठीक, तो ये क्या हो गया, विकासात्मक परिवर्तन हो गया। ठीक, आप समझ लीजिए। दूसरा परिवर्तन वह प्रकार का परिवर्तन हो, इसमें आविष्कार वगैरह आते हैं। दूसरे परिवर्तन <coughs> वो होता है आपका लहरदार परिवर्तन। लहरदार परिवर्तन जैसे करंट वगैरह देखते हैं ना, कभी कभी 240 होता है, फिर जीरो आता है, फिर कलर जीरो कलर, ये इस प्रकार का परिवर्तन, तो इसलिए इसको तरंगीय परिवर्तन या फिर लहरदार परिवर्तन के नाम से जानते हैं। या परिवर्तन की वह दिशा होती जिसमें समाज में समयानुसार परिवर्तन होता रहता है और इस प्रकार के परिवर्तन में समाज में उतार चढ़ाव आता रहेगा। आप आप देखेंगे मतलब उतार चढ़ाव का मतलब कि कभी समाज प्रगति की ओर होगा, कभी जो है एक प्रकार से वह नीचे की ओर होगा, मतलब अवनति की ओर कभी होगा, कभी प्रगति की ओर होगा। मतलब इसमें जैसे कि अगर बात की जाए, कभी आप देखेंगे जनसंख्या बढ़ रही है, कभी घट रही है, कभी बढ़ रही है, कभी घट रही है, इस प्रकार से जो परिवर्तन होता है समाज में, ये होता है आपका लहरदार परिवर्तन।
सॉरी, ये दूसरा परिवर्तन है। तीसरा परिवर्तन आप कौन सा हो गया भाई? तीसरा परिवर्तन आपका हो गया चक्रीय परिवर्तन। चक्रीय परिवर्तन जो होता है इसमें जहाँ से शुरू होता है फिर वहीं पर आ जाता है। जैसे कि ये बात लेते हैं उदाहरण के रूप में, जो है हम रो, रोजगार योजनाओं द्वारा बेरोजगारी कम कर दें, परंतु जनसंख्या फिर बढ़ जाती है, उसके साथ ही साथ फिर पुनः बेरोजगारी आ जाएगी, फिर जो है बेरोजगारी की समस्या में वृद्धि होगी जो समाज में परिवर्तन लाती है। मतलब आप समझिए जैसे कि ये मान लेते हैं वर्षा का एक, एक साइकिल बना लो, एक साइकिल में मान लेते हैं मतलब सर्कल बना लिया हमने। अब इस सर्कल में होता है कि मान लेते हैं यहाँ पर ठंडी आई, ठंडी के बाद में फिर क्या आई भाई, गर्मी आई, गर्मी के बाद में फिर क्या आई, बरसात आई, तो ठंडी फिर आएगी, फिर गर्मी आएगी, फिर बरसात आएगा। इस प्रकार से मौसम का परिवर्तन एक चक्रीय परिवर्तन की भांति चलता रहता है। ठीक इसी प्रकार से आप देखेंगे जब समाज में ऐसा परिवर्तन हो कि यहाँ से शुरू, जहाँ शुरू हुए फिर वहीं पर आए, फिर कहीं पर स्टार्ट हो, फिर वहीं से फिर वहीं पर आ जाएँ, मतलब जहाँ से शुरू हो फिर वहीं पर आ जाएँ। इस कहने का मतलब कि एक प्रकार से एक चक्र में जब परिवर्तन होता है तो इस प्रकार के परिवर्तन का प्रारूप कैसा होता है, चक्रीय प्रारूप होता है। तो मुख्य रूप से तीन प्रकार के सामाजिक परिवर्तन के प्रारूप होते हैं जिसको हमने आपके सामने बता दिया। पूछा गया था सामाजिक परिवर्तन के विभिन्न प्रारूपों का वर्णन कीजिए, आप ऐसे बता सकते हो पचास शब्दों में बड़े आसानी से। वैसे जितनी बातें हमने बता दी इसको आप 200 शब्दों में भी बना करके अगर लिखना चाहें, अगर आप अच्छे स्टूडेंट्स हैं तो आप आसानी से इसको लिख सकते हैं और लिखते भी हैं बहुत सारे लोग। ओके, आगे समझते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है आपके सामने, प्रजातंत्रीय शिक्षक मतलब शिक्षा में शिक्षक का स्थान बताइए। प्रजातंत्रीय शिक्षा में शिक्षक का स्थान निरूपित कीजिए, ये बढ़िया प्रश्न आपके सामने है। अब भाई प्रजातंत्र, प्रजातंत्र ये पूछा गया तो प्रजातंत्र क्या होता है? लोकतंत्र ही प्रजातंत्र कहलाता है, बात ध्यान रखेंगे। एक व्यक्ति हैं, कैंडल नाम है उनका, उनका पूरा नाम है प्रोफेसर है जो है डिग्री के उनके पास, प्रोफेसर I L candle हैं। उन्होंने कहा लोकतंत्र के बारे में कि आदर्श रूप में लोकतंत्र जो होता है जीवन की एक शैली होती है। क्या होती है? जीवन की एक शैली होती है जो स्वतंत्रता एवं व्यक्ति के उत्तरदायित्व पर आधारित होती है। किसने बताया ऐसा? कैंडल महोदय ने। जबकि प्रोफेसर सीले माने जाने जो है समाजशास्त्री, सॉरी माने जाने राजनीति शास्त्री हैं, उन्होंने लोकतंत्र की परिभाषा को देते हुए कहा कि लोकतंत्र वह शासन होता है जिसमें प्रत्येक व्यक्ति का भाग होता है। और अब्राहम लिंकन जो कि अमेरिका के राष्ट्रपति भी रह चुके हैं, उन्होंने कहा था कि लोकपन लोकतंत्र जो होता है जनता का, जनता के लिए, जनता के द्वारा शासन होता है। ये होता है लोकतंत्र। अब लोकतंत्र में शिक्षा व्यवस्था में कैसे एक प्रकार से चीज़ें होती हैं उसको आपको समझने के लिए एग्जाम से प्रश्न पूछा जाता है, क्योंकि ये आपके सिलेबस में संकलित है। सिलेबस में जल्द ही आपके सामने डिस्कस कर दूंगा। ओके, तो आपसे प्रश्न क्या बन सकता है? प्रजातंत्रीय शिक्षा में शिक्षक का स्थान निरूपित कीजिए। कैसे निरूपित करेंगे? आप सीधे सीधे लिखेंगे कि प्रजातंत्रीय शिक्षा में शिक्षक का स्थान क्या है, अत्यंत महत्वपूर्ण है या बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण स्थान है। प्रजातंत्र में शिक्षक राज्य का क्या होता है, सेवक अवश्य होता है, लेकिन वह नौकर या दास नहीं होता है। सबसे पहले समझिए, शिक्षक जो होता है प्रजातंत्र में राज्य का सेवक जरूर होता है, सेवक जरूर होता है, लेकिन इसका यह मतलब नहीं कि वह नौकर होता है या दास होता है। शिक्षक एक शिक्षक होता है, शिक्षक शिक्षक को पर्याप्त स्वतंत्रता भी मिली रहती है। प्रजातंत्रीय शिक्षा प्रणाली में शिक्षक ना व्यक्तिवादी होता है और ना ही सामाजिक तानाशाह होता है, वह मध्यम मार्ग का अनुसरण करता है। मतलब टीचर को हमेशा कैसा होना चाहिए, मध्यम मार्ग का, मतलब समन्वयात्मक रूप से। अब मान लेते कोई टीचर हिंदू वर्ग का है और मान लेते उसको कोई चीज़ पढ़ाना हुआ, अब मान लेते हैं वो मुस्लिम वर्ग की बुराई बता रहा है उसमें, तो ऐसा नहीं होना चाहिए। या कोई मुस्लिम वर्ग का टीचर हो तो हिंदू की बुराई कर रहा हो, तो ऐसा बिल्कुल भी टीचर को नहीं करना चाहिए। अगर वह कर रहा है तो एक प्रकार से वह टीचर नहीं है, ठीक है, अगर बात ध्यान रखेंगे, वो एक प्रकार से धर्म का ठेकेदार बन रहा है। तो कहने का तात्पर्य ये है कि शिक्षक को ऐसा होना चाहिए कि समन्वयात्मक वादी होना चाहिए। जैसे आप एक टीचर को मान सकते हैं, जब भी आपने देखा होगा, हालांकि टीचर का नाम लेना उतना उचित नहीं होगा किसी का, बट फिर भी आप समझिए टीचर का जो हो, जो कोई भी टीचर हो, उसको समन्वयात्मक रूप से हमेशा रहना चाहिए। मतलब कि ना इधर की ना उधर की बात होगी, सीधे सीधे और सीधे किसकी, मुद्दे की, सत्य की। ओके, यह बात होनी चाहिए टीचर की। तो प्रजातंत्रीय शिक्षा प्रणाली में शिक्षक जो होता है ना तो व्यक्तिवादी होगा होना चाहिए और ना ही शिक्षक को एक सामाजिक तानाशाह होना चाहिए, वह मध्यम मार्ग का अनुसरण करने वाला होना चाहिए। यह बात ध्यान रखेंगे। प्रजातंत्र में आप लिखेंगे आगे कि प्रजातंत्र में शिक्षक मुख्य रूप से सामाजिक उत्तरदायित्व के प्रति निष्ठावान रहता है, उसे अपने विषय का पूर्ण ज्ञान भी होना चाहिए। साथ ही साथ शिक्षक मतलब प्रशिक्षित हो तथा बाल मनोविज्ञान की उसे पूर्ण जानकारी होनी चाहिए। शिक्षा मनोविज्ञान या बाल मनोविज्ञान अगर उसने नहीं पढ़ा, चाइल्ड डेवलपमेंट नहीं पढ़ा, तो वो शिक्षक बनने का अधिकारी भी नहीं है। मतलब अगर आपने शिक्षा मनोविज्ञान नहीं पढ़ा, shiksha shastr में आपने शिक्षा मनोविज्ञान अगर नहीं पढ़ा या आप ऐसे टीचर बन गए तो आप नहीं पढ़ा पाएंगे बच्चों को। शिक्षा मनोविज्ञान में या बाल मनोविज्ञान में बालक के क्रियाकलापों के बारे में, बालक क्या करेगा, कैसे करेगा, बालक कैसा होता है, उसके विचार कैसे होते हैं, कितने समय पर उसकी बुद्धि कैसे कार्य करती है, तमाम प्रकार की बातें आप इसमें समझेंगे। उसका जो विकास होता है, चाहे संवेगात्मक विकास हो, चाहे वह शारीरिक विकास हो, या इसी प्रकार से उसका मानसिक डेवलपमेंट हो रहा हो, मानसिक विकास हो रहा हो, तो उन सभी परिस्थितियों में क्या होता है, वो बातें आपको पहले से पता होती है कि हाँ इतने साल का बच्चा है, इसको कैसे ट्रीटमेंट इसके लिए करना चाहिए, किस प्रकार की व्यवस्था, उत्तम स्वास्थ्य है अगर बच्चे का तो उसके लिए कैसी कक्षा होनी चाहिए, उसका स्वास्थ्य गड़बड़ है, कुपोषण का शिकार है तो उसके लिए कैसा कक्षी होना चाहिए, कक्षा होना चाहिए, कोई बच्चा ज़्यादा विकलांग है उसके लिए कैसी क्लास की व्यवस्था होनी चाहिए, कोई बच्चा ज़्यादा पढ़ने में तेज़ है उसके लिए एक्स्ट्रा जो है क्लास की व्यवस्था होनी चाहिए या नहीं होनी चाहिए, उसके लिए अलग व्यवस्था होनी चाहिए नहीं होनी चाहिए, कितने जो है बच्चों को टीचर एक टीचर पढ़ाएगा, किस तरीके से पढ़ाना चाहिए, ठीक है। बच्चा रोने लगे तो क्या करना चाहिए, बच्चा बच्चे को एक प्रकार से अगर नहीं समझ में आ रही कोई बातें, दस बार समझ में नहीं आ रही तो उसको कैसे समझाना चाहिए, ये सब बातें बाल मनोविज्ञान के अंतर्गत, शिक्षा मनोविज्ञान के अंतर्गत हम लोग पढ़ते हैं, ठीक है।
तो मनोविज्ञान की पूर्ण जानकारी भी होनी चाहिए। प्रजातंत्रीय शिक्षा प्रणाली में शिक्षक सत्य का खोजी होता है, वह राज्य का प्रचारक नहीं होता है बल्कि उसका मार्गदर्शक होता है। इसीलिए प्रजातंत्रीय शिक्षा में शिक्षक का स्थान एक प्रकार से क्या है, बड़ा महत्वपूर्ण है, अत्यंत सराहनीय है और बड़ा ही विश्वसनीय है, बड़ा ही एक प्रकार से सराहनीय ही भी है, यह भी बोल सकते हैं आप। तो शिक्षा के क्षेत्र में बात की जाए, टीचर का एक महत्वपूर्ण स्थान भी है और प्रजातंत्र में, प्रजातंत्रीय शिक्षा में उनका तो बहुत बहुत महत्वपूर्ण योगदान है, इसको तो हमने बता दी। तो इतनी चीज़ें आपकी समझ में आ गई होंगी, कोई दिक्कत की बात नहीं होगी। आपसे कभी-कभी पूछ सकता है कि मूल शिक्षा क्या होती है। मूल शिक्षा, तो मूल शिक्षा क्या होती है भाई? मूल शिक्षा है वह शिक्षा होती है या फिर वह अनुगम अधिगम अनुभव होता है। अधिगम मतलब सीखने का एक प्रकार से अनुभव होता है, जिसमें या फिर जिससे आने वाली पीढ़ी के ज्ञान, व्यवहार, अभिवृत्ति तथा उसके सामाजिक, सांस्कृतिक, व्यक्तिक, बौद्धिक, आर्थिक, नैतिक एवं आध्यात्मिक, सौंदर्यात्मक आदि मूल्यों में वांछित परिवर्तन लाया जा सके। विद्यालय के क्रियाकलाप व्यक्ति में परम सत्ता के लिए विश्वास का भाव जगाने में सहायक हो सकते हैं। विद्यालय के विभिन्न पाठ्य सहगामी क्रियाकलापों व विद्यार्थियों की दिनचर्या की सुसंयोजित करके भी प्रत्यक्ष व परोक्ष रूप से मूल्यों की शिक्षा दी जा सकती है। मतलब मूल्य समझते हैं ना, जो सामाजिक मूल्य होते हैं, जब उसके बारे में हम बताते हैं, जैसे कि अब बेटे आपको चोरी करना चाहिए, आपको नहीं करना चाहिए, मतलब चोरी नहीं करना चाहिए या बेईमानी नहीं करना चाहिए, किसी के प्रति ईर्ष्या, द्वेष, छल, कपट, इस प्रकार की भावना नहीं रखनी चाहिए। तो ये सब क्या है, एक प्रकार से सामाजिक मूल्य है कि बेटा यहाँ पर मत जाना, एक गलत कार्य है, इसको मत करना, जो है तमाम प्रकार की चीज़ें, ये सब मूल्य शिक्षा होती है। क्या कौन सी शिक्षा? मूल्य शिक्षा, ठीक है। कैसी शिक्षा भाई? मूल्य शिक्षा। तो ये बात ध्यान रखेंगे। आगे बढ़ते हैं, अगला अगला क्या है भाई? मांटेसरी के अनुसार शिक्षा के उद्देश्य बताइए। मांटेसरी जी के अनुसार शिक्षा का उल्लेख बताइए। मांटेसरी कौन है भाई? मांटेसरी, मेरिया मांटेसरी एक जो है जो है कौन है? मारिया मोंटेसरी एक शिक्षा शास्त्री हैं और ये एक प्रकार से बात की जाए तो ये लेडीज़ हैं, यह बात भी ध्यान रखेंगे। तो शिक्षा डॉक्टर मेरिया मांटेसरी ने शिक्षा के बारे में बहुत सारी बातें बताई हैं। उन्होंने विद्यालय में अनुशासन हेतु भी उपाय बताए हैं और कई प्रकार की चीज़ें बताई हैं। तो क्या-क्या बताई हैं उसको आपको समझना परम आवश्यक है। तो मारी जो है मांटेसरी मतलब मेरिया, डॉक्टर मेरिया मांटेसरी के अनुसार शिक्षा के क्या उद्देश्य हैं, आपसे प्रश्न पूछा गया, बताइए। पहला उद्देश्य आप यह बता सकते हो कि शिशु में शारीरिक एवं इंद्रिय शक्तियों का क्या होना चाहिए, स्फुरण तथा विकास करना। तो ये चीज़ें पहला, पहला, पहला उद्देश्य क्या होना, मतलब पहला उद्देश्य क्या है मांटेसरी के अनुसार। तो मांटेसरी के अनुसार शिक्षा का पहला उद्देश्य ये है कि शिशु में शारीरिक एवं इंद्रिय शक्तियों का क्या हो, स्फुरण हो, उसका विकास हो, इसीलिए जो है शिक्षा दी जाती है। दूसरा, शिक्षा इसलिए दी जाती है कि शिशु का सर्वांगीण विकास हो, तो शिशु के सर्वांगीण विकास के लिए शिक्षा दी जाती है।
साथ ही साथ तीसरी बात यह है कि परिस्थिति के अनुरूप ढालने की योग्यता उत्पन्न करने की शक्ति जो है डेवलप हो किसी बच्चे के अंदर, इसलिए उसको शिक्षा दी जाती है। चौथी बात आप बता सकते हो कि मॉन्टेसरी ने बताई कि शिशु में व्यवहारिकता के गुण को उत्पन्न करना शिक्षा का भी एक उद्देश्य होता है। पांचवा उद्देश्य मारिया मॉन्टेसरी कहती है, मतलब मेरिया मॉन्टेसरी कहती हैं कि अगर समस्याओं को दृढ़ता से सामना करना है तो आपको शिक्षा पढ़ना पड़ेगा। शिक्षा का उद्देश्य यह भी है कि समस्याओं को दृढ़ता से कैसे सामना किया जाए, यह भी सिखाता है शिक्षा। ठीक, तो मारिया मॉन्टेसरी ने यह बातें बताई हैं। साथ ही साथ मॉन्टेसरी कहती हैं कि मानव जाति अपने अपनी समस्याओं का जिसमें शांति एवं एकता है तभी समाधान कर सकती है जब उसका ध्यान एवं शक्ति समस्त शक्तियाँ व्यक्ति की असीम संभावनाओं के विकास में लग जाएं। तो इस प्रकार से मॉन्टेसरी ने शिक्षा के एक प्रकार से क्या बताए हैं, उद्देश्य बताए हैं। आपसे कभी-कभी प्रश्न पूछ सकता है कि मॉन्टेसरी विद्यालय में अनुशासन हेतु क्या उपाय किए गए हैं, इसके बारे में बताएं। तो आप क्या बता सकते हो? मॉन्टेसरी ने चुनौती दी है कि उसके स्कूलों में अनुशासन की समस्या की कभी भी एक झलक देखने की आशा करना दुराशा मात्र है। उसके अनुसार इसके तीन मुख्य कारण हैं। पहला कि बालक जो होता है अपनी रुचियों से निर्देशित होकर के कार्य करते हैं। पहला बात यह है कि बालक जो होते हैं आप उनको लगातार अगर दंडित करेंगे किसी भी कार्य को करने के लिए कि नहीं, कोई व्यक्ति मान लेते क्रिकेट खेलने का आदी है तो उसको आप हॉकी खिलाओ, या फिर मान लेते कोई व्यक्ति इतिहास पढ़ने जा रहा है तो उसको आप ज़बरदस्ती जो है पॉलिटिकल साइंस मतलब सॉरी पॉलिटिकल साइंस तो पढ़ लेगा, इतिहास पढ़ रहा है कैसा किए तो मान लेते इतिहास पढ़ना चाहता है उसको आप मैथ ज़बरदस्ती दिलवा दो तो उसका कोई मतलब नहीं होगा। तो मॉन्टेसरी कहती हैं कि सबसे पहली बात यही कि बालक जो होते हैं अपनी रुचियों के अनुसार कार्य करते हैं। तो ये बात है कि उनकी रुचि को देखा जाए और उनकी रुचि के हिसाब से उनको उनके उनको ट्रीटमेंट किया जाए, उन पर कार्य किए जाए। ठीक, दूसरी बात मेरी मॉन्टेसरी कहती हैं कि उनको अपने कार्य का ना तो पुरस्कार मिलता है और ना दंड मिलता है। तो भाई उनको उनके कार्य का पुरस्कार भी देना चाहिए और उनको दंड भी देना चाहिए, ताकि जो है एक प्रकार से क्या हो, उनमें अनुशासन एक प्रकार से बना, मतलब अनुशासन के हिसाब से उन्होंने ये बातें बताई हैं कि जो है उनको अपने कार्य का ना तो पुरस्कार मिलता है और ना ही दंड मिल, मतलब कि ना ना दंड दिया जाए। इस प्रकार से जो है बताया गया। जिस कार्य को वो करते हैं उसमें सफलता या असफलता प्राप्त करना ही उनका पुरस्कार अथवा दंड होता है। ये बातें जो है उसमें बता दे, मतलब इन्होंने बताई कि उनको दूसरा उनको अपने कार्य का ना तो पुरस्कार मिलता है और ना दंड। जिस कार्य को वे करते हैं उसमें सफलता या असफलता ही प्राप्त करना ही उनका क्या होता है, पुरस्कार अथवा दंड होता है। इन्होंने कहा कि ना तो पुरस्कार देना चाहिए और ना ही दंड देना चाहिए। क्यों नहीं देना चाहिए? क्योंकि जो पुरस्कार मिलता है बच्चे को, जब कोई बच्चा है वो पास कर ले जाता है कोई जो है कार्य, मतलब कि कोई परीक्षा है जो पास कर लेगा तो वही उसका क्या है, वही उसका पुरस्कार है उस बच्चे का। अगर मान लेते बहुत सारे विद्वान मानते हैं कि पुरस्कार देना चाहिए, ठीक है, उससे क्या होता है मनोबल थोड़ा बढ़ता है, ठीक है। और मैं भी, मेरा भी मानना है कि हम जो है पुरस्कार देना चाहिए, दंड भी देना चाहिए, लेकिन जो है दंड को ठीक तरीके से देना चाहिए। और एक दंड तो यह है, मतलब मेरे मारिया मॉन्टेसरी कहती हैं कि अगर कोई बच्चा है, पढ़ रहा है और वो क्लास में मतलब फेल हो जाता है, असफल हो जाता है किसी परीक्षा में, तो वही उसका क्या है, दंड है। और तीसरी बात मेरिया मॉन्टेसरी कहती हैं कि विभिन्न प्रकार के शिक्षा के उपकरणों के माध्यम से किए जाने वाले कार्यों में इतने तल्लीन रहते हैं कि उनमें व्यर्थ के कार्यों को करके अनुशासन भंग करने का विचार उत्पन्न ही नहीं होता है। इस प्रकार से उन्होंने बताया कि तीसरा कैसे कि विभिन्न प्रकार जो शिक्षा के इतने उपकरण बता दो कि लोग मतलब उसी में बिजी रहें। इसीलिए मैं बार बार कहता हूँ, जब भी आपको कोई चीज़ करना हुआ, किसी चीज़ को भूलना हुआ, तो आप क्या करें, अपने आप को बहुत ज़्यादा बिजी कर लो। जब भी आपको कुछ भी करना हो, कुछ भी प्राप्त करना हो, तो अपने आप को उसमें बिजी करो। मान लेते हैं आपको आपके अंदर कोई आदत है, बहुत बुरी आदत है, उसको उस आदत को अगर आपको ख़त्म करनी तो अपने आप को ज़्यादा से ज़्यादा मात्रा में बिजी करो। ज़्यादा से ज़्यादा मात्रा में बिजी करोगे तो वो आदत धीरे धीरे आपकी क्या होगी, छूटती चली जाएगी। ठीक, तो आप ध्यान रखेंगे। तो ये बातें यहाँ पर इन्होंने बताई। मांटेसरी स्कूल के अनुशासन की प्रशंसा करते हुए कहती हैं, क्या कहते मतलब कि टेजियर ने अपने स्वयं के अनुभव के आधार पर जो है मांटेसरी स्कूल के अनुशासन की प्रशंसा करते हुए जो है टेजियर महोदय कहते हैं। टेजियर महोदय भी एक प्रकार से शिक्षा शास्त्री हैं, शिक्षा मनोविज्ञान शास्त्री हैं और मांटेसरी के कथनों पर इन्होंने अपने विचार जरूर दिए हैं। इन्होंने कहा टेजियर महोदय ने कि जो कोई भी सुसंगठित मांटेसरी स्कूल जाता है वहाँ बच्चों के अनुशासन से आश्चर्यचकित हो जाता है। मांटेसरी जो है, जो स्कूल आप समझ पहले समझते थे, एक मांटेसरी स्कूल चलता था, तो मांटेसरी स्कूल जो है वो मेरिया मांटेसरी के मतलब एक प्रकार से नाम पर ही खोले गए थे, तो मांटेसरी उनका नाम था। ठीक है, ध्यान रखेंगे इतनी बात। आगे पढ़ते हैं और अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न आपके सामने है, अगला प्रश्न आपके सामने क्या है, नैक। नैक पर टिप्पणी कीजिए। नैक क्या है भाई ये समझिए, नैक क्या है, नैक पर टिप्पणी कीजिए। नैक एक प्रकार से क्या है, एक परिषद होती है, राष्ट्रीय मूल्यांकन एवं जो है प्रत्यायन परिषद इसका नाम है हिंदी में कहें तो। ठीक है, रामु प्रा पा <coughs> ठीक, इसको अंग्रेजी में इसका फुल फॉर्म क्या होता है, एन ए ए सी का फुल फॉर्म क्या होता है, एन माने होता है नेशनल, और ए का मतलब पहले का मतलब होता है असेसमेंट, और असेसमेंट एंड दूसरे ए का मतलब होता है एक जो है क्या होता है, एसरी एसरेडिटेशन, ठीक है, एक्रेडिशन, एक्राइडिटेशन, तो एसरी मतलब कि एक प्रकार से एसरी डिटेशन इसका मतलब होता है, और सी का मतलब क्या होता है, काउंसिल, मतलब एन ए ए सी इसका पूरा नाम होता है। यह एक संस्था है, एक संस्थान है जो भारत के उच्च शिक्षा संस्थानों का क्या होता है, करता है, आकलन करता है, प्रत्यापन करता है, मान्यता देता है किसी भी विश्वविद्यालयों को या फिर उच्च शिक्षा संस्थानों को। इसकी स्थापना कब की गई थी, तो उन्नीस सौ जो है चौरानबे ईस्वी में इसकी क्या करी गई थी, स्थापना की गई थी उन्नीस सौ चौरानबे ईस्वी में। विशेष करके नए उच्च शिक्षा संस्थानों के भौतिक सुविधाओं के साथ साथ शैक्षिक गैर सारा मतलब गैर शैक्षिक पाठ्य सहगामी क्रियाकलापों का भी मूल्यांकन कौन करता है, ये नैक नामक जो है संस्था ही करती है। ठीक, इतनी बात क्लियर हुई, ये चीज़ें आपके सामने हमने प्रस्तुत कर दी। आगे बढ़ते हैं अगला, अगला क्या है, पूर्व प्राथमिक शिक्षा से आप क्या समझते हैं? ये पूर्व प्राथमिक शिक्षा क्या है भाई, पूर्व प्राथमिक शिक्षा क्या है, इसको भी समझ लीजिए थोड़ा सा। पूर्व प्राथमिक शिक्षा के बारे में आपको जानना परम आवश्यक है। पूर्व प्राथमिक शिक्षा क्या है भाई, तो पूर्व प्राथमिक शिक्षा एक होती है प्राथमिक शिक्षा, एक होती है पूर्व प्राथमिक, मतलब प्राथमिक से भी पहले। उत्तर प्राथमिक को क्या कहते हैं, माध्यमिक शिक्षा कहते हैं, और पूर्व माध्यमिक एक होती है। आप समझने का प्रयास करें कि पूर्व प्राथमिक से एक होती है प्राथमिक शिक्षा, एक होती है पूर्व प्राथमिक, मतलब प्राथमिक से पहले भी एक शिक्षा दी जाती है। तो उस शिक्षा से आप क्या समझते हैं? तो अब बालक प्राथमिक स्कूल की प्रथम कक्षा में प्रवेश से पहले जो शिक्षा प्राप्त करता है उसे पूर्व प्राथमिक शिक्षा कहते हैं, जैसे कि एल के जी, यू के जी या फिर आप देखते होंगे नर्सरी वगैरह, ठीक। तो ये सब जो होती हैं ये पूर्व प्राथमिक शिक्षा ही होती हैं। वस्तुतः पूर्व प्राथमिक शिक्षा माता के गर्भधारण के, के साथ ही प्रारंभ हो जाती हैं तथा इसका बालक की आयु के पाँच से छः वर्ष तक चलती रहती हैं। इसे दो भागों में बांटा जा सकता है, जन्म से पूर्व शिक्षा और जन्म के बाद शिक्षा। तो जो है जो प्राथ-, पूर्व प्राथमिक शिक्षा होती है, यह ज़रूरी नहीं कि आप जो है पैदा हो गए उसके बाद से ही वो शिक्षा मिलती है आपको। आप माता के पेट के अंदर हैं तब से जो शिक्षा मिलती है और लगभग पाँच से छः सालों तक जो शिक्षा आपको मिलती है। और साथ ही साथ ये सब शिक्षा कैसी होती है, ये सब पूर्व प्राथमिक शिक्षा आप बोल सकते हैं, ठीक। यह बात ध्यान रखेंगे। तो इसे दो भागों में बांटते हैं, एक तो जन्म से पूर्व, एक जन्म से मतलब जन्मोत्तर के बाद। जन्म पूर्व शिक्षा के अंतर्गत माता के गर्भ में स्थित बालक की देखभाल आती है। इसमें माता के स्वास्थ्य, भोजन, मनोस्थिति आदि पर ध्यान दिया जाता है ताकि जिससे क्या हो, गर्भ में जो बच्चा पल रहा है उस बच्चे का शारीरिक विकास हो, उस बच्चे का मानसिक विकास भी हो, उस बच्चे का संवेगात्मक अर्थात कि emotional development, mental development and physical development, तीनों प्रकार का डेवलपमेंट सही तरीके से हो सके। और जन्म के बाद में शिक्षा के अंतर्गत घर, परिवार, पड़ोस और पूर्व माध्यमिक कक्षा में अर्जित ज्ञान होता है। अब कुछ मात्रा में जैसे कि कक्षा पाँच तक या फिर छः तक पहले आप एडमिशन जब लेते थे तो आपको डायरेक्ट एक में एडमिशन मिलता था, तो आप पहले से घर पे पढ़ लेते थे, ए जी मतलब के जी वे जी जो है नहीं पढ़ना पड़ता था। क्यों नहीं पढ़ना पड़ता? क्योंकि वो तो वो सब आपको अपने परिवार के द्वारा और जो है अपने जो है आस पड़ोस के द्वारा प्राप्त हो जाती थी शिक्षा। लेकिन ये धीरे धीरे क्या होगा तो परिवार, पड़ोस, इन सभी के बारे में तो शिक्षा आप जो है लगभग तीन सालों तक, चार सालों तक ग्रहण किए। उसके बाद में जो पीजी, नर्सरी, केजी तक होती है, सब क्लासेस जो होती हैं, ये सब <clears throat> बच्चे की पूर्व प्राथमिक शिक्षा ही होती है। तो आपको समझ में आ गई होगी कि पूर्व प्राथमिक शिक्षा क्या है। प्राथमिक शिक्षा क्या हो गई, जो एक से आकर के आप शिक्षा ग्रहण करते हैं, जो है प्राथमिक शिक्षा हो गई। ठीक, उसके बाद में आप देखेंगे माध्यमिक शिक्षा होती है, माध्यमिक शिक्षा परिषद आप सब देखते होंगे, इंटर वगैरह जो होती हैं, इंटरमीडिएट शिक्षा होती है। उसके बाद में फिर आप देखते हैं तो हायर लेवल की शिक्षा होती है। तो कई प्रकार की चीज़ें हमने आपको बता दी जो कि आपकी समझ में आ गई। विश्वविद्यालय स्तर पर, माध्यमिक स्तर पर जो व्यावसायिक शिक्षा थी, माध्यमिक स्तर पर व्यावसायिक शिक्षा होती है। व्यावसायिक शिक्षा का मुख्य उद्देश्य यह है कि छात्र को अपने व्यवसाय विशेष में अपनी सामर्थ्य का अनुभव हो, हस्त कौशल में उसकी अभिरुचि पैदा की जाए, कौशल की दुनिया में से उसका परिचय करवाया जाए, अपनी इच्छा अनुसार व्यवसाय चुनने का अधिकार उसे प्रदान किया जाए। कोठरी शिक्षा आयोग ने इस बात पर भी जोर दिया है कि नई शिक्षा योजना का निर्माण राष्ट्र विकास की आवश्यकता को ध्यान में रख करके किया जाना चाहिए। साथ ही साथ शिक्षा का उत्पादन से संबंध जोड़ा जाए, इसीलिए आयोग ने शिक्षा के व्यवसायीकरण की योजना भी प्रस्तुत कर दी है। इस प्रकार से इतनी चीज़ें आपकी समझ में आ गई होंगी कि जो है पूर्व प्राथमिक शिक्षा क्या होती है। अगला क्या है, माध्यमिक स्तर पर लड़कियों की शिक्षा की क्या समस्या है। जब आप माध्यमिक स्तर पर देखते हैं तो लड़कियों की शिक्षा में एक प्रकार से एक बड़ी समस्या आ जाती है। माध्यमिक शिक्षा स्तर पर लड़कियों की शिक्षा का प्रसार तथा व्यवस्था संतोषजनक मतलब कि संतोषजनक नहीं है। कि हंस मतलब हंसा मेहता एक प्रकार से एक समिति बनाई गई थी। इस समिति की रिपोर्ट आई और इस समिति के रिपोर्ट से स्पष्ट है और अनुभव भी किया गया कि लिंग भेद के आधार पर पाठ्यक्रम में भी भेदभाव किया जा रहा है और बिल्कुल यह किया नहीं जाना चाहिए। जैसे कि अगर बात की जाए तो कहीं कहीं पर आप देखेंगे गृह विज्ञान जो होता है लड़कियों के लिए अनिवार्य होता है, तो गृह विज्ञान लड़कियों के अनिवार्य नहीं होना चाहिए। उनका मन है तो गृह विज्ञान पढ़ें, अगर नहीं मन है तो ना पढ़ें। साथ ही साथ उनको विभिन्न प्रकार के स्तरों की शिक्षा दी जानी चाहिए। माध्यमिक स्तर पर बालिका विद्यालयों की संख्या एवं नामांकन बालकों की तुलना में बहुत न्यून है, इसीलिए बालक और बालिकाओं को मतलब बालकों के बराबर बालिकाओं को एक प्रकार से लाने का प्रयास किया जाना चाहिए, जो कि एक प्रकार से जो है जो महिला एक प्रकार से आरक्षण है उसके तहत की जा रही है। ये चीज़ें आपके समझ में आ गई जो हमने आपको बताई, ठीक। तो ये माध्यमिक स्तर पर लड़कियों की जो शिक्षा संबंधी समस्या थी वो हमने आपको बता दी। तो एक प्रकार से ये 10 जो है इम्पोर्टेंट प्रश्नों की जो है लेक्चर के माध्यम से हमने इसके उत्तर भी बताए और प्रश्न भी बताए। अब यहाँ पर आपके सामने जो है थोड़ा सा जो है लघुत्तरीय जो प्रश्न आएंगे उनके बारे में हो सकता है शायद ना बताऊँ, क्योंकि बड़ा लंबा वीडियो हो जाएगा, इसीलिए मैं सोच रहा हूँ इसको किसी दिन और बता देने का प्रयास करूँगा। हालांकि अगर आप लोगों की रिक्वायरमेंट है तो इसको ज़रूर बताने का भी प्रयास इसको भी किया जाएगा, ठीक। चलिए अगला प्रश्न क्या है आपका भाई, अगला प्रश्न है आपका, तो प्रश्न क्या है भाई, प्रश्न है आपका, सबसे पहले देखेंगे अब खंड आ समाप्त हो गया, खंड आ बा में हम प्रवेश करते हैं। बा जो खंड है उनमें से केवल पाँच प्रश्न आपको करने हैं। प्रत्येक प्रश्न का उत्तर कितने शब्दों में आपको लिखना है, सॉरी पचास लिख गया, यहाँ पर दो सौ करिए, यहाँ पर आप दो सौ करिए, यहाँ पर आपको दो सौ शब्दों में सारी बातों को लिखना है।
यहाँ पर आपको 200 शब्दों में लिखना पड़ेगा। पहला प्रश्न क्या है, आपको पाँच प्रश्न, आठ प्रश्न दिए जाएंगे लगभग। उन आठों में से आपको कितने प्रश्न छांटने हैं, केवल और केवल मेरे भाई आपको यहाँ से पाँच प्रश्न करने, मतलब तीन प्रश्न यहाँ पर आपको छोड़ना पड़ेगा, पाँच प्रश्न करने हैं, आठों नहीं करने। अगर आठ करोगे तो नंबर आपका कट जाएगा, यह बात भी ध्यान रखेंगे। तो आपको केवल और केवल जितना कहा जाए, जितना निर्देश दिया जाए, उतने निर्देश का ही पालन करना है। पहला प्रश्न आपके सामने, अंतर्राष्ट्रीयता के लिए यूनेस्को का कार्य बताइए। क्या है भाई यूनेस्को, क्या है भाई? इसको सबसे पहले समझिए। यूनेस्को जो है संयुक्त राष्ट्र शिक्षा संस्था होती है एक प्रकार से, संयुक्त राष्ट्र शिक्षा विज्ञान व सांस्कृतिक परिषद है इसका नाम, पूरा नाम किसका, यूनेस्को का। यूनेस्को जो है संयुक्त राष्ट्र संघ की अनेक परिषदों में से है यूनेस्को, ठीक, ध्यान रखेंगे। एक प्रमुख परिषद है जो कि विश्व में शिक्षा, विज्ञान एवं संस्कृति का क्या करती है, विकास करती है और विकास करके अंतर्राष्ट्रीय सद्भावना विकसित करने का प्रयास करती है ये अंतर्राष्ट्रीय संस्था यूनेस्को, ठीक। अंतर्राष्ट्रीयता के संबंध में यूनेस्को ने लिखा है कि क्योंकि युद्ध मानवों के मस्तिष्क में प्रारंभ होते हैं, इसीलिए शांति की सुरक्षा के साधनों का निर्माण मनुष्यों के मस्तिष्क में ही किया जाना चाहिए। मतलब जब द्वितीय विश्व युद्ध हो गया उसके बाद में जब संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना की गई मुख्य रूप से, वैसे प्रथम विश्व युद्ध के समय ही कर दी गई थी, लेकिन वह सही तरीके से चल ना सका। संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना जो है बाद में द्वितीय विश्व युद्ध के बाद में की गई। उस समय जो है यह सोचा गया कि जो है जो ये चीज़ें होती हैं, मतलब कि जो विश्व युद्ध होता है या मानव के मस्तक की उपज होती, कोई भी झगड़ा लड़ाई हुआ तो वो मनुष्य के दिमाग की उपज होती है। अच्छे तरीके से जो व्यक्ति पढ़ा लिखा नहीं होता है वही झगड़ा लिखा झगड़ा अधिक मात्रा में करता है। जो पढ़े लिखे होते हैं वो झगड़ा कम करते हैं, क्योंकि वो समझते हैं कि झगड़े का परिणाम क्या होगा। उनके दिमाग में तुरंत परिणाम आता है और आपके दिमाग में क्या आता है, आपकी वाहवाही आती है। यही फ़र्क होता है एक अनपढ़ में और एक पढ़े लिखे में। अगर एक अनपढ़ व्यक्ति का कोई बखान ज़्यादा कर दे तो फूल के एक प्रकार से क्या हो जाता है, गुब्बारा हो जाता है कि हाँ मेरे जैसा कोई नहीं है। लेकिन आप सोचिए कि वह आपका बखान क्यों कर रहा है। अगर आपका कोई बखान कर रहा है, ज़्यादा मात्रा में बखान कर रहा है, तो आप सोचिए उसके पीछे कुछ ना कुछ लॉजिक है, कुछ कारण है। लेकिन कुछ बखान ऐसे होते हैं जो कि अच्छे होते हैं, ठीक, ध्यान रखेंगे। यूनेस्को वही होती है, यूनेस्को के बारे में हमने आपको बता दिया। आपसे कार्य वगैरह पूछ रहे हैं यूनेस्को के, तो कई कार्य होते हैं। यूनेस्को क्या करता है, सिद्ध सिद्ध समझिए कि यूनेस्को जो होता है युद्धों एक प्रकार से जो युद्धों को रोकने का एक प्रकार से भी कार्य जो है लगभग कर सकते, बता सकते हो। साथ ही साथ ये अपने हिसाब से जो है शिक्षा के क्षेत्र में संस्कृति के को बढ़ावा देता है और जो है विज्ञान को बढ़ावा देता है, तमाम प्रकार के जो जो है सांस्कृतिक परिषद हैं उनको बढ़ावा देता है। तो ये एक प्रकार से इसका कार्य हो सकता है। आगे समझते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है राष्ट्रीय शिक्षा नीति दो हज़ार बीस जो है बीस पर टिप्पणी लिखिए। राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 पर टिप्पणी लिखने के लिए प्रश्न पूछ लिया गया और ये प्रश्न मोस्ट इंपॉर्टेंट है, राष्ट्रीय राष्ट्रीय शिक्षा नीति को लेकर के ये पूछा गया, ठीक है।
आप लोग सभी लोग बताएं कि राष्ट्रीय शिक्षा नीति क्या है। राष्ट्रीय शिक्षा नीति आप सभी को पता होगी। एग्जाम से प्रश्न राष्ट्रीय शिक्षा नीति को लेकर के ज़रूर पूछा जाएगा, यह बात ध्यान रखेंगे। राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 में जो आई थी उसको लेकर के एग्जाम से प्रश्न पूछा जाएगा। इसकी सबसे पहली बात मैं बता दूं, राष्ट्रीय शिक्षा नीति जो है वह 29 जुलाई के दिन आई थी। 29 जुलाई 2020, 29 जुलाई 2020 को ये शिक्षा नीति लागू हुई थी। मतलब लागू क्या हुई थी, मतलब 29 जुलाई 2020 को कैबिनेट में राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 को क्या की दी गई थी, मंजूरी दे दी गई थी। इसके साथ ही नई शिक्षा नीति को लेकर के जारी इंतजाम पूरा हो गया है। इस बदलाव का जो है आने वाले समय की शिक्षा पर क्या असर पड़ेगा, इन बदलावों को किस रूप में देखा जाएगा, शिक्षा जगत में इस मुद्दे पर चर्चा शुरू हो गई है। बहुत से लोगों को मानव संसाधन विकास मंत्रालय का नाम बदल करके शिक्षा मंत्रालय करने की बात भी काफ़ी पसंद आ रही है। और लगातार आप देख रहे होंगे राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 के तहत कॉलेजों में होने वाली पढ़ाई को आंतर विषय यानी कि दो विषयों के अलग अलग पाठ्यक्रम से पढ़ाई को भी मंजूरी देने की बात कही जा रही है। इंग्लिश और हिंदी के अलावा अन्य क्षेत्रीय भाषाओं में भी ई कंटेंट मतलब इंटरनेट कंटेंट जो होता है, इंटरनेट विषय वस्तु विकसित करने पर भी जोर दिया जाएगा। साथ ही साथ राष्ट्र नई राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 की मुख्य रूप से 10 महत्व अगर मैं आपको बताना चाहूँ तो आप उसको ध्यानपूर्वक सुनिएगा कि राष्ट्रीय शिक्षा नीति के तहत क्या बातें बताई गई हैं। इसको यहाँ पर समझ अगर लेंगे आप तो आपको कोई जो आपका परीक्षा होने वाली है उसमें भी आपको मदद मिलेगी। सबसे पहली बात यह है राष्ट्रीय शिक्षा नीति की कि नर्सरी से बारहवीं तक की जो पढ़ाई को होगी उसको इन्होंने किस फॉर्मेट में रखा है, five plus three plus three plus four इस फॉर्मेट में रखा है। ये फॉर्मेट का मतलब होता है कि पहले जो है पाँच वर्ष जो है नर्सरी के जी ये सब पढ़ेंगे और एक दो, ठीक, उसके बाद में क्या होगा तीन चार पाँच, तीन साल, उसके बाद में क्या हो गया छः सात आठ इसमें होगा, फिर चार क्या हो गए नौ दस ग्यारह बारह, ये चार साल। तो इस पर इस फार्मूले के तहत चार चरणों में बांटा जाएगा। पहले पाँच साल को फाउंडेशन स्टेज के रूप में देखा जाएगा और इसमें तीन साल की पूर्व प्राथमिक शिक्षा को भी शामिल किया जाएगा। साथ ही साथ राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 में पूर्व प्राथमिक शिक्षा को इतना महत्व देना एक उल्लेखनीय बात है। कक्षा तीन से पाँच तक की पढ़ाई को करने वाला जो स्टेज होता है, मतलब कि तैयारी करने वाला स्टेज इसको माना जाएगा। तीसरी और पाँचवीं कक्षा में परीक्षा का प्रावधान राष्ट्रीय शिक्षा नीति में किया गया है। छठी से आठवीं तक की जो पढ़ाई होगी उसको मिडिल स्टेज कहा जाता है और इसके साथ ही साथ इसका जिक्र करते समय लोगों को पुराने समय के मिडिल स्कूलों की याद जरूर आती होगी, जिसे वर्तमान में उच्च प्राथमिक विद्यालय कहा जा रहा है। कक्षा नौवीं से बारहवीं की जो परीक्षा होगी उसको सेकेंडरी स्टेज माना जाएगा। इसमें साइंस, आर्ट, कॉमर्स इन सभी का जो है बंटवारा नहीं होगा और स्टूडेंट अपनी पसंद के अनुसार कोर्स का चुनाव करेंगे। अब साइंस, आर्ट, कॉमर्स के आप सोचें, आप साइंस का एक सब्जेक्ट मान लेते हैं, आपने फिजिक्स ले लिया, अब आपको केमिस्ट्री और मैथ नहीं आ रहा है तो आप इतिहास और राजनीति शास्त्र ले सकते हो। मान लेते कोई आर्ट व्यक्ति का है, वो इतिहास और राजनीति ले रखा है, उसको मान लेते हैं मतलब इतिहास लिया है, राजनीति नहीं लेने का मतलब है उसका, नहीं मतलब नहीं लेना चाहता है, उसको मैथ अच्छा लगता है और मान लेते हैं और कोई सब्जेक्ट है मान लेते हैं उसको कॉमर्स का कोई इकोनॉमिक्स अच्छा लग रहा है तो वो इकोनॉमिक्स ले लिया। तो इस प्रकार से आप कोई जो है ये नहीं रहेगा। तो ये पहला मुद्दा होगा। दूसरी बात ये कि पहली से पाँचवीं तक होगी मतलब मातृभाषा में पढ़ाई, और इसके साथ ही साथ नो बैग डे को भी प्रोत्साहित किया जाएगा। ठीक है, बात भी ध्यान रखेंगे। नो बैग डे मतलब एक आध दिन हो कि बिना बैग के ही पढ़ाई करने आप जाएं, तो पहली से पाँचवीं तक मातृभाषा में पढ़ाई की जाएगी। तीसरी बात यह है कि एक गौर करने वाली बात यह है कि कक्षा छठी से कोडिंग की पढ़ाई बच्चे कर सकेंगे। तो यहाँ पर कोडिंग की पढ़ाई कक्षा छः से आपको प्रारंभ करवाई जाएगी, यानी शिक्षा में टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल हर तरह से प्रोत्साहित किया जा रहा है, इसका मतलब ये समझिए। चौथा महत्वपूर्ण बात यह है कि बोर्ड परीक्षाओं के पैटर्न में बदलाव होगा और उनकी परीक्षा के लिए दो भाषाओं का विकल्प स्टूडेंट के लिए उपलब्ध होगा। तो अब दो भाषाओं का विकल्प जो है उनके लिए उपलब्ध होगा। हर विषय में वस्तुनिष्ठ और विस्तृत उत्तरीय सवालों का समावेश किया जाएगा। तो वस्तुनिष्ठ माने क्या होता है, अति मतलब जो एक प्रकार से जो है बहुविकल्पीय और विस्तृत उत्तरीय सवालों का, तो मतलब कि ऑब्जेक्टिव और लिखित दोनों तरीके से जो है प्रश्न पूछे जाने की संभावना वहाँ पर रहेगी। पांचवी बात यह है कि जीवन कौशल के शिक्षण को भी प्रमुखता के साथ शामिल किया जाएगा, यह बात नई शिक्षा नीति में कही गई है। ठीक, तो स्किल डेवलपमेंट के लिए भी बातें इसमें बताई गई हैं। छठी बात क्या है कि उच्च शिक्षा के संदर्भ में कुछ खास बदलाव भी देखने को मिलेंगे। विश्वविद्यालयों और उच्च उच्च शिक्षण संस्थाओं में बात की जाए, यह बात ध्यान से सुनिएगा क्योंकि आप लोगों से रिलेटेड है। उच्च शिक्षण संस्थानों में प्रवेश के लिए कामन प्रवेश परीक्षा को बढ़ावा मिलेगा। कामन प्रवेश परीक्षा क्या होती है, जैसे कि विश्वविद्यालयों में, जैसे कि किसी भी विश्वविद्यालय में प्रवेश करना है तो अब से क्या होगा कि कॉमन सिलेबस एक लागू कर दिया जाएगा कि सभी विश्वविद्यालयों का लगभग एक होगा और प्रवेश परीक्षा आप लीजिए। इसके साथ ही साथ संगीत, कला और साहित्य की पढ़ाई सभी कॉलेजों में करने की व्यवस्था की जाएगी। ग्रेजुएशन स्तर पर कॉलेजों को ज़्यादा स्वायत्तता मिलेगी। रिसर्च को लेकर के उच्च शिक्षा संस्थाओं को प्रोत्साहित किया जाएगा कि वह रिसर्च के को आगे बढ़ाएं। ठीक, सातवीं बात यह है कि आई I T जैसी संस्थाओं में साइंस के साथ साथ कला और मानविकी के विषयों के अध्ययन को भी शामिल करने पर जोर दिया जाएगा ताकि विभिन्न विषयों में अध्ययन का अवसर स्टूडेंट को एक जगह पर मिलेगा। तो आई I T कॉलेजों में अब आपको अन्य सब्जेक्ट भी पढ़ने को मिलेंगे जो आर्ट के हैं। आगे और बात इसकी इम्पोर्टेंट क्या है कि इसके साथ ही साथ दुनिया के टॉप हंड्रेड विदेशी विश्वविद्यालयों को भारत में अपना कैंपस खोजने के लिए सहयोग किया जाएगा। यानी भारत के शिक्षा बाजार में विदेशी विश्वविद्यालयों के प्रवेश को औपचारिक मंजूरी राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 में अमल में आने के बाद मिल गई है। संस्कृत विषय को मुख्य भाग मतलब मुख्य धारा में लाने की पहल नई शिक्षा नीति के तहत की गई है। उच्च शिक्षा के तीन भाषाओं वाले फार्मूलों को अपनाया जाएगा। ठीक, त्रिभाषी मतलब एक तो जो है हिंदी, एक अंग्रेजी और एक मातृभाषा जो वहाँ की भाषा है। ठीक, दसवीं बात ये मतलब नौवीं बात यह है कि 2030 तक प्रत्येक जिले में एक ऐसा कॉलेज बनाने पर जोर दिया जाएगा जहां स्टूडेंट विभिन्न विषयों के अलग-अलग क्रेडिट्स का चुनाव अपनी पढ़ाई के लिए कर सकेंगे। यह एक महत्वाकांक्षी कदम है। ओके, आगे दसवीं बात और जो है एक प्रकार से लास्ट बात मैं आपको बता दूं कि शिक्षा के ऊपर केंद्र और राज्य सरकारों द्वारा संयुक्त रूप से जीडीपी का <clears throat> चार दशमलव चार तीन प्रतिशत निवेश किया जा रहा है। इसे बढ़ा करके जल्दी छः परसेंट करने की बात राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 में कही गई है। तो जहां चार दशमलव चार तीन परसेंट शिक्षा पर खर्च किया जा रहा है, वहीं पर अब छः परसेंट शिक्षा पर खर्च किया जाएगा राष्ट्रीय शिक्षा नीति के तहत। ठीक, और राष्ट्रीय शिक्षा नीति का प्रभाव आपको देखने को मिल ही रहा, सेमेस्टर वाइज परीक्षा हो ही रही है, मैं मॉडल पेपर लिखित तरीके से आपको बता ही रहा हूँ। ठीक, तो आपकी समझ में सारी बातें आ गई, इतनी चीज़ें। ठीक, आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न क्या है आपके सामने, N C T I, N C T I के महत्व एवं कार्यों का को समझाइए। एन सी टी आई क्या है भाई, N C T, N C T I का क्या है महत्व एवं कार्यों को समझाइए, ये भी प्रश्न इंपॉर्टेंट है। एन सी टी आई की बात की जाए तो शिक्षा की उन्नति तभी संभव है जब श्रेष्ठ अध्यापक होंगे। इसी उद्देश्य को ध्यान में रख करके संघ सरकार ने, केंद्र सरकार ने उन्नीस सौ तिरानवे ईस्वी में राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद अधिनियम बनाया। इसी को क्या कहते हैं, नेशनल एक प्रकार से जो है एक प्रकार से नेशनल जो है सी का मतलब क्या होता है, सी का मतलब क्या सो, सोचिए आप सभी लोग, N C T I teacher education एक प्रकार से आप बोल सकते हैं, मतलब हिंदी में राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद। ठीक, तो इसका हिंदी में मैं बता दूं, राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद अधिनियम बनाया गया। इस अधिनियम के द्वारा संपूर्ण शिक्षक शिक्षा राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद के अधीन हो गई है। तो राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद जो है ये इसी को कहते हैं, इसको एन सी टी आई को। ठीक, ओके, तो आपकी समझ में आ गई होगी एन सी टी आई क्या है, नेशनल सेंटर मतलब नेशनल और एक प्रकार से परिषद को क्या बोल सकते हो, सेंटर बोल सकते हो या फिर केंद्र बोल सकते हो, मतलब कुछ भी आप, आप अपने हिसाब से लगाइए। तो एन मतलब क्या होगा, नेशनल, सी मतलब क्या होगा, सेंटर आप बोल दीजिए परिषद के स्थान पर, टी मतलब टीचर और ई मतलब Education, मतलब टीचर के Education को बढ़ावा देने के लिए। इसके कार्य अगर आपसे पूछे तो क्या बताएंगे, जो है राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद जो है के निम्नलिखित कार्य हो सकते हैं। जैसे कि क्या लिखेंगे आप, पहला कार्य कि अध्यापकों को प्रशिक्षण प्रदान करने वाले शिक्षकों की योग्यताओं का निर्धारण करना, समय समय पर मान्यता प्राप्त अध्यापक शिक्षा के संस्थानों का निरीक्षण करना कि हाँ टीचर अच्छे हैं कि नहीं हैं। ठीक, मान्यता प्राप्त संस्थानों के लिए शिक्षण शुल्क व अन्य शुल्कों का निर्धारण करना, साथ ही साथ अध्यापक शिक्षा के लिए बनाई गई जो योजनाएं और कार्यक्रम होते हैं उनके बारे में केंद्र और राज्य सरकार व मान्यता प्राप्त संस्थाओं को सूचित करना, ये सब कार्य होता है एन सी टी।
का। अध्यापक शिक्षा के बाजारीकरण को रोकने के लिए उचित उपाय किया जाए, मतलब एक प्रकार से यह भी कार्य है। अध्यापक शिक्षा से संबंधित विभिन्न मानकों और मूल्यांकन पद्धति का निर्धारण करना, ये सब कार्य है। ठीक, तो इतनी चीज़ें क्लियर हुई। अगला क्या है भाई, अगला जो प्रश्न है आपके सामने क्या है, मांटेसरी व्यवस्था को लेकर के। मांटेसरी कौन है भाई? मेरिया मांटेसरी के बारे में हमने आपको पहले से बता रखा है। मेरिया मांटेसरी के बारे में आपसे क्या पूछ रहा है कि मांटेसरी पद्धति के गुण दोष बताइए। सबसे पहले समझिए मांटेसरी पद्धति के जो गुण हैं उनको हम पहले बताते हैं। तो मांटेसरी पद्धति का आधार कैसा है, वैज्ञानिक है और साथ ही साथ वे अनुभव एवं निरीक्षण पर बल देती हैं, इसलिए या इसका क्या है, गुण है। दूसरा गुण ये है जो है मांटेसरी पद्धति का कि बाल मनोविज्ञान, प्रायोगिक मनोविज्ञान एवं व्यवहारिक मनोविज्ञान पर आधारित पद्धति है, इसलिए इंपॉर्टेंट है। तीसरी इंपॉर्टेंट बात इसकी यह है कि बाल केंद्रित पर शिक्षा, मतलब बाल केंद्रित शिक्षा पर विशेष बल दिया गया है। चौथी बात यह है कि विभिन्न प्रकार की दृश्य श्रव्य मतलब सामग्री जो होती है द्वारा शिक्षा की मतलब उपादेयता में वृद्धि करना, मतलब चाहे दृश्य माने होता है देखने वाला कोई, ऐसा कि मान लेते हैं यहाँ पर आप देख रहे हो कोई वीडियो देख करके आप शिक्षा ग्रहण कर रहे हो और कोई सामान मतलब रेडियो से आप सुन करके जो है कोई चीज़ ग्रहण कर रहे हो, तो वो चीज़ें क्या है, ये सब क्या है, ये सब दृश्य सब श्रव्य सामग्री, इस पर भी एक प्रकार से बल दिया इन्होंने। साथ ही साथ ज्ञानेंद्रियों एवं कर्मेंद्रियों दोनों को ही समान महत्व दिया है किसने, मांटेसरी ने। सॉरी, ये सारे के सारे गुण मैं बता रहा हूँ कि ये सब सारे के सारे क्या बता रहा हूँ, गुण बता रहा हूँ। दो सभी मैं आगे आपको बता दूंगा। तो यहाँ पर आपके जो गुण और क्या है कि अनुशासनात्मक मतलब कि आत्म अनुशासन के महत्व का प्रतिपादन है। अनुशासन ज़्यादा नहीं देने को यहाँ पर बताया गया, आत्म अनुशासन बच्चे खुद में ले सकते हैं। ठीक, नेक्स्ट इन्होंने बताया कि स्वशिक्षा, आत्मिक विकास एवं व्यक्तित्व विकास को प्रोत्साहन इन्होंने दिया है। साथ ही साथ इसका एक गुण यह है कि सामाजिक गुणों एवं मानसिक शक्तियों के विकास का महत्व बताया गया है। नौवीं बात यह है कि खेल प्रणाली द्वारा शिक्षा का विशेष प्रबंध इसमें किया गया है। साथ ही साथ भाषा सीखने एवं गणित में योग्यता प्राप्त कराने का विशेष तरीका भी इन्होंने बताया है। तो ये थे क्या इसके भाई, इसके गुण थे। दोष में आप बता सकते हो कि इसमें यथार्थता को अत्यधिक महत्व दिया गया है, यथार्थता को अधिक महत्व दिया गया है, इस प्रकार से यह एक दोष है। दूसरा दोष ये है कि अत्यधिक स्वतंत्रता के कारण अनुशासनहीनता की संभावना है। अगर ज़्यादा बच्चे को स्वतंत्र कर दिया जाएगा तो बच्चे अनुशासनहीन बन जाएंगे। तीसरी बात यह है कि शैक्षिक उपकरणों से ज्ञान के एकांगी विकास की संभावना हो सकती है, इसीलिए शैक्षिक उपकरणों के ज्ञान ज़्यादा नहीं होनी चाहिए, इसलिए एकांगी विकास की संभावना हो सकती है बच्चों में। तो इसीलिए शैक्षिक उपकरणों की ज़्यादा जो है एक प्रकार से ज्ञान ना हो तो ज़्यादा बेटर है, धीरे धीरे ज्ञान हो। चौथी बात क्या है, मांटेसरी की पहले लेखन शिक्षण की अवधारणा विवादास्पद है। दूसरी बात, अगली बात क्या है कि सामाजिकता के विकास की ओर इनका ध्यान कम दिया गया है इन्होंने। मॉन्टेसरी पद्धति समय की अधिकता एवं आर्थिक दृष्टि से क्या है, महंगी है।
सातवीं बात यह है कि बालकों पर कार्य की अधिकता के कारण मानसिक दबाव भी जो है इसमें बनते। तो इसमें दो सौ गुण हमने आपके बता दिए मॉन्टेसरी पद्धति के, तो ये ही पूछा गया था। आगे बढ़ते तो चार चीज़ें हमने आपको बता दी। अगला क्या भाई, अगला प्रश्न क्या है, शिक्षा इतनी व्यापक होनी चाहिए जितना कि मानो, इस कथन की पुष्टि कीजिए, ये भी इंपॉर्टेंट प्रश्न है। अब ये सारे प्रश्न जो होंगे ये सब आपको दिखाने वाले हैं और इन पर लिखित प्रश्न बनते हैं, तो इसलिए अब प्रश्नों को मैं जो है बताने का प्रयास नहीं करता हूँ, सीधे सीधे आपके प्रश्नों को दिखा दूंगा, चूँकि प्रश्न जो होंगे बड़े होंगे, बड़े प्रश्न होंगे, इसलिए यहाँ पर आप समझने का प्रयास मतलब एक प्रकार से क्या करेंगे, अब जल्द ही ऐसे वीडियो मैं एक प्रकार से देने का प्रयास करूँगा, उसमें विस्तार से सारी बातें बता दूंगा। यहाँ पर आप इंपॉर्टेंट प्रश्नों को देख लीजिए। अगला इंपॉर्टेंट प्रश्न है, शिक्षा और प्रशिक्षण में क्या अंतर होता है, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है। शिक्षा और प्रशिक्षण जो होता है इसमें क्या अंतर होता है, ये एक प्रकार से मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है कि शिक्षा और प्रशिक्षण दोनों एक ही सिक्के के दो पहलू हैं या फिर दोनों में अन्योन्याश्रितता का संबंध है, क्या संबंध है, कैसा अंतर होता है, यह प्रश्न एग्जाम से बनता रहता है। तो आप इन सभी चीज़ों को जानने का प्रयास ज़रूर करेंगे कि आखिरकार इन दोनों में अंतर क्या होता है। ओके, किसमें किसमें भाई, शिक्षा में और प्रशिक्षण में क्या अंतर होता है। एक मिनट में इसका अंतर समझ लीजिए, थोड़ा सा छोटा एक प्रकार से, इसलिए मैं आपके तुरंत समझ में आ जाएगा। अंतर यही होता है शिक्षा और प्रशिक्षण में कि शिक्षा जो होती है एक व्यापक प्रक्रिया होती है जिसमें सीखना और सिखाना दोनों प्रक्रियाएं सम्मिलित होती हैं, जबकि प्रशिक्षण जो होता है शिक्षण का एक अंग ही होता है। इसमें सीखने वालों को क्रिया विशेष में दक्षता प्रदान होती है, मतलब इसमें केवल सीखने वालों को ही एक प्रकार से होता है। शिक्षा जो होती है एक व्यापक प्रक्रिया होती है, जबकि प्रशिक्षण एक संकीर्ण प्रक्रिया होती है। शिक्षा में सीखना और सिखाना दोनों होता है, इसमें एक ही होता है। शिक्षा मानव जीवन में लगातार चलती रहती है, प्रशिक्षण एक निश्चित क्षेत्र में निश्चित समय तक ही सीमित रहता है, ये बता सकते हो। शिक्षा के उद्देश्य, पाठ्यक्रम, शिक्षण विधियाँ सब कुछ क्या होती हैं, व्यापक होती हैं, जबकि प्रशिक्षण में ये सभी क्या होती है, सुनिश्चित होती हैं। शिक्षा की बात की जाए तो शिक्षा का प्रारूप औपचारिक, अनौपचारिक तथा नौपचारिक सब में होता है, जबकि प्रशिक्षण की बात की जाए तो पर, पर, जो प्रशिक्षण होता है केवल कैसा होता है, औपचारिक तथा नौपचारिक होता है, और ये अनौपचारिक नहीं होता है। कौन, प्रशिक्षण। तो ये चीज़ें हैं जो कि हमने आपको बता दी, ये अंतर हुआ। अगला प्रश्न आपके सामने, शिक्षा का क्या अभिप्राय है। शिक्षा का बहुत बड़ा लंबा अभिप्राय है, इसको आप सभी लोगों को पता ही होना चाहिए कि शिक्षा का क्या अभिप्राय है, शिक्षा का क्या मतलब है, ये तो आपको पता ही होना चाहिए ना सारी बातें। शिक्षा के बारे में अगर आपने नहीं पढ़ा तो पढ़ लीजिएगा, शिक्षा से बड़ा अच्छा अभिप्राय है। शिक्षा जो होती है, बालक जो भी अपने जीवन में सीखता है वही सब क्या होती है, शिक्षा होती है। शिक्षा शिक्षा से तात्पर्य पूर्व अनुभव के द्वारा ज्ञान प्राप्त करने से है, अर्थात पूर्व अनुभव के द्वारा प्राप्त ज्ञान ही क्या कहलाता है, शिक्षा कहलाता है। तो इस बात को हम शिक्षा की संकल्पना भी कह सकते हैं। शिक्षा शब्द जो है, शिक्षा शब्द का सब संबंध प्राचीन काल से ही रहा है।
यदि हम शिक्षा के अर्थ को जानना चाहें तो प्राचीन काल के अर्थ में जहाँ हमको जानना पड़ेगा, जो कि लंबा है, उसके बारे में हम चर्चा कर लेंगे किसी दिन कि शिक्षा के बारे में क्या है। वैसे प्राचीन काल में शिक्षा जो शब्द है वह विद्या अर्थात ज्ञान शब्द के प्रचलन में था। समस्त प्राचीन ग्रंथ में अगर देखेंगे तो यही हमको जानकारी मिलती है कि विद्या शब्द जो है संस्कृत भाषा की विद धातु से बना है, जिसका अर्थ होता है विद्वान होना या फिर ज्ञान प्राप्त करना। ठीक, ध्यान रखेंगे। कई बातें शिक्षा को लेकर के कई अर्थ हैं, संकुचित अर्थ है, व्यापक अर्थ है। अब मैं शिक्षा के अर्थ के बारे में समझा दूंगा चैप्टर वन के अंतर्गत। ओके, आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है आपके सामने, शिक्षा में सामाजिक उद्देश्य क्या है, इसकी क्या आवश्यकता थी। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है, इसको भी आप लोग पढ़ लीजिएगा। शिक्षा का सामाजिक उद्देश्य बहुत ज़्यादा है। समाज में अगर सामाजिक मापदंडों, सामाजिक मूल्यों, सामाजिक नियमों को किसी बच्चे को, किसी व्यक्ति को जानना है तो उसको शिक्षित होना परम आवश्यक है। अगर बच्चा शिक्षित नहीं तो अब सामाजिक नियमों को नहीं जान पाएगा, इसी कारण से वह समाज में जो है नियंत्रण नहीं रख सकेगा। तो इसीलिए सामाजिक उद्देश्य होता है शिक्षा का बहुत ज़्यादा, ठीक, बहुत ही आवश्यकता है। आगे समझते हैं अगले जो है प्रश्नों की ओर। अगला प्रश्न आपके सामने, अब खंड सा में प्रवेश करते हैं और खंड सा से आपके दीर्घ उत्तरीय टाइप के प्रश्न बनेंगे। खंड सा में देखेंगे प्रत्येक प्रश्न का उत्तर लगभग पचास मतलब पाँच सौ शब्दों में आपके होना चाहिए। पाँच सौ शब्दों में मतलब कि दो प्रश्न आपको करने हैं, पाँच प्रश्न यहाँ पर दिए गए हैं आपके, और केवल और केवल कितने प्रश्न करने हैं, इनमें से दो प्रश्न करने हैं, जो भी आपको पता हो छांट करके लिख दीजिएगा। पहला प्रश्न क्या है, विश्वविद्यालय अनुदान आयोग यूजीसी क्या है, इसके संगठन एवं कार्यों की विवेचना कीजिए। यूजीसी जो जो है यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन जो होता है, जो विश्वविद्यालयों को लेकर के जो नियम कायदे होते हैं, ये यूजीसी ही एक प्रकार से जो है बताता है कमीशन, मतलब एक प्रकार से उसको हमने वहाँ पर सेंटर बोला था, हो सकता है वही कमीशन हो, ठीक है, ध्यान रखेंगे। तो यहाँ पर समझने का प्रयास करें, जो जो है विश्वविद्यालय अनुदान आयोग होता है, इसके बारे में हम यहाँ पर विस्तार से चर्चा करने का प्रयास करेंगे। तो इसके बारे में यहाँ पर आप देख लीजिए कि जो है ये जो विश्वविद्यालय अनुदान आयोग होता है, ऐसे यह आयोग जो होता है विश्वविद्यालय अनुदान आयोग, इसके बारे में हमने आपको पहले ही भी बताया होगा शायद, अगर नहीं बताया तो इसका मतलब ये होता है जो ये अनुदान होता है, मतलब विश्वविद्यालय अनुदान आयोग होता है यूजीसी, यह एक प्रकार से विश्वविद्यालयों को लेकर के होता है। विश्वविद्यालयों के बारे में जो जानकारी हमको मिलती है ये सब यही निर्धारित करता है यूजीसी ही, ठीक। यूजीसी बड़ा एक प्रकार से एक संस्था है जो कि विश्वविद्यालयों के बारे में तमाम सारी चीज़ें, आयोग की संरचना कैसी होगी, मतलब इसके बारे में बताता है। इस अधिनियम का संक्षिप्त नाम क्या है, विश्वविद्यालय अनुदान आयोग अधिनियम है, जो कि उन्नीस सौ छप्पन ईस्वी में ये अनुदान आयोग आया था, ठीक। साथ ही साथ उस यह उस तारीख को प्रवृत्त होगा जो केंद्रीय सरकार राज्य पत्र के अधिसूचना द्वारा नियम मतलब नियत करता है। तो यह एक प्रकार से एक आयोग है, इसमें कई बातें बताई गई हैं इसके संगठन को लेकर के, इसके जो है एक प्रकार से आयोग की संरचना कैसी होती है। इसमें एक अध्यक्ष होता है, एक उपाध्यक्ष होता है और दस अन्य अध्यक्ष होते हैं जो केंद्रीय सरकार के द्वारा नियुक्त किए जाएंगे। दूसरी बात यह है कि अध्यक्ष उन व्यक्तियों में से चुना जाता है जो कि केंद्रीय सरकार का या फिर किसी सरकार के अधिकारी नहीं होते हैं। तो समझिए, समझने का बात यह है कि के जो है अध्यक्ष उन उस व्यक्ति को चुना जाएगा जो केंद्रीय सरकार या किसी राज्य सरकार के अधिकारी नहीं होते हैं। तीसरी बात यह है कि इसमें उपधारा कि मतलब कि एक की खंड में निर्दिष्ट सदस्य बातें बताई जाती हैं कि जो सदस्य केंद्रीय सरकार या का प्रतिनिधित्व करने के लिए उस सरकार के अधिकारियों में से चुने जाएंगे, उनमें से कम से कम चार सदस्य उस उन व्यक्तियों में से चुने जाएंगे जो इस प्रकार चुने जाते हैं, चुने जाने के समय विश्वविद्यालयों के शिक्षक रहे हैं। उनके उनके चार मतलब कम से कम चार सदस्य विश्वविद्यालयों के सदस्य होने चाहिए। शेष सदस्य उन व्यक्तियों से चुने जाएंगे जिन्हें कृषि, वाणिज्य, वन विज्ञान इन सभी के बारे में ज्ञान और अनुभव हो। कुछ विद्वान ऐसे होंगे जो कि इंजीनियरिंग, विधि, चिकित्सा इन सब में उत्तीर्ण होते हैं, उनको चुना जाता है। जो विश्वविद्यालय के कुलपति हों या फिर विश्वविद्यालयों के शिक्षक ना होते हुए भी केंद्रीय सरकार की राय में जो ख्याति प्राप्त शिक्षाविद होते हैं, उनकी जो है उच्च शैक्षणिक विशेषताएं प्राप्त की हुई होती हैं, उनको इस जो है सेवा में रखते हैं, जो है जो अन्य सदस्य होते हैं दस उनमें रखते हैं। तो इस प्रकार से इसके बारे में कई सारी बातें हैं, सदस्यों की कुछ सेवा शर्तें होती हैं, कुछ निबंधन है उनके, इन सभी के बारे में हम चर्चा कर लेंगे। कई चीज़ें हैं, बहुत सारी चीज़ें, बड़ा लंबा है, ठीक। अगला, शिक्षा से क्या तात्पर्य है, इसके विभिन्न अर्थों को स्पष्ट करते हुए विषय क्षेत्र की को स्पष्ट कीजिए। इसके बारे में बताना एक प्रकार से बहुत लंबा हो जाएगा, इसलिए इसको मैं जल्द ही बता दूंगा आपके सामने, जो चैप्टर वाइज वीडियो में इसको समझेंगे, ठीक। ये प्रश्न इंपॉर्टेंट है, पढ़ लीजिएगा शिक्षा से के तात्पर्य के बारे में। अगला है, राष्ट्रीय एकता से आप क्या समझते हैं, आज इस एकता में जो तत्व बाधक हों उनकी एक रूपरेखा दीजिए। तो ये भी इंपॉर्टेंट है राष्ट्रीय एकता को लेकर के, प्रश्न एग्जाम से बनेगा। अगला प्रश्न इंपॉर्टेंट है, बन सकता है कि भारत में विश्वविद्यालय शिक्षा की वर्तमान में मुख्य समस्याएं क्या हैं, विश्वविद्यालय शिक्षा उन्नत बनाने मतलब विश्वविद्यालय शिक्षा को उन्नत बनाने के जो आप सुझाव दे सकते हैं वो क्या हो सकते हैं, उसके बारे में आप बताएं। ऐसा प्रश्न एग्जाम से बन सकता है कि भारत में विश्वविद्यालय शिक्षा की वर्तमान समस्याओं के बारे में बताएं और उस समस्याओं को कैसे दूर किया जाए, इसके लेकर के अपने उपाय बताइए, विश्वविद्यालय शिक्षा उन्नत बनाने के सुझाव दीजिए, ऐसे प्रश्न पूछेगा। अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान में शिक्षा से संबंधित प्रावधानों का उल्लेख कीजिए। इस प्रकार से ये इंपॉर्टेंट प्रश्न थे जो कि हमने आपको बताया। ये दीर्घ उत्तरीय के इंपॉर्टेंट प्रश्न है, स्क्रीनशॉट ले लीजिए इसका। ये लघुत्तरीय के हैं, ये भी लघुत्तरीय के हैं और अति लघुत्तरीय के हैं और ये अति लघुत्तरीय के हैं, ठीक। तो इस प्रकार से हमने आपको बता दिया, ठीक है, बात ध्यान रखेंगे। तो इतनी बातें आपके समझ में आई होंगी, सारी बातें क्लियर हुई होंगी, बिल्कुल विस्तार से हमने समझा, हर एक मुद्दे को आपको समझाने का प्रयास किया, कोई भी मुद्दा आपसे छोड़ कर के अब नहीं जाएगा। एक ही वीडियो में आपने सारे चीज़ों को समझ लिया। और कल आपकी गृह विज्ञान की क्लास होगी, उसको आप देख देखिएगा सभी लोग। आज shiksha shastr की क्लास यहीं पर समाप्त होती है, फिर मिलेंगे हम इसके shiksha shastr के नए सिलेबस के साथ। तो नए सिलेबस को तो हमने अभी नहीं बताया, लेकिन यह मॉडल पेपर आपके सामने प्रस्तुत कर दिया। इसको देख करके काफ़ी जानकारी आप ग्रहण कर सकते हैं। लगभग पूरे के पूरे जो है पेपर में जो आपके संकलित चीज़ें हैं जो आपके पेपर में आनी है उसको हमने एक ही वीडियो के अंतर्गत बता दी। हालांकि और भी चैप्टर वाइज वीडियो आपको देने का प्रयास किया जाएगा, इसलिए इस वीडियो को लाइक और शेयर अवश्य करें। जितने भी लोग हमको देख रहे हैं फटाफट से एक बार वीडियो को लाइक और शेयर अवश्य करेंगे। सभी लोग, प्रत्येक व्यक्ति दस व्यक्तियों के पास वीडियो को शेयर करेगा, लाइक करेगा और चैनल को सब्सक्राइब भी करेंगे, बेल आइकन को भी प्रेस करेंगे। ओके, चलिए फिर मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद हमारे साथ जुड़ने के जुड़ने के लिए। Okay, good night all of you, good night मेरे प्यारे दोस्तों, राम राम सभी लोगों को धन्यवाद।